किसी भी कर्व में ड्रॉ की गई पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट के लोकस को हम लोग कहते हैं बच्चों Diameter. हमें कोई भी कर्व गिवन है, जैसे हमें बच्चों यहाँ पर कोई ellipse गिवन है और इस ellipse में बच्चों हम लोग कुछ पैरेलल कॉर्ड्स ड्रॉ करते हैं, कुछ समानांतर जीवाएँ इसमें हम बनाते हैं। उन सभी पैरेलल कॉर्ड्स के हम मिड पॉइंट्स को हम लोग बच्चों ज्वाइन कर देते हैं, उनके मध्य बिंदुओं को बच्चों हम एक साथ में मिला देते हैं। तो उनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर देने पर आपको जो मिलता है बच्चों उसे आप क्या नाम दिया करते हैं, Diameter. Diameter is defined as locus of mid point of parallel chords in a given curve. आपको कोई कर्व गिवन है बच्चों, जैसे यहाँ पर कर्व गिवन है x square upon a square plus y square upon b square is equal to one, और इसमें बच्चों कुछ पैरेलल कॉर्ड्स दे रखी हैं। सपोज कीजिए कि उनमें से किसी एक कॉर्ड की इक्वेशन है y equals to m x plus c. अब एक बात तो कंफर्म है बच्चों कि अगर एक कॉर्ड की ग्रेडियंट m है तो यहाँ जितनी भी कॉर्ड्स होंगी सभी की ग्रेडियंट m होगी, because they are parallel to each other. बच्चों चूंकि वो सभी एक दूसरे के समानांतर हैं इसीलिए सभी की ग्रेडियंट जो है वो m होगी। हाँ, सबका c अलग-अलग होगा, इस लाइन का c कुछ होगा, इसका कुछ होगा, इसका कुछ होगा, इसका कुछ होगा। सो c जो है बच्चों वो ऑब्वियसली सभी लाइंस का डिफरेंट होगा, लेकिन जहां तक m का सवाल है, m का प्रश्न बच्चों वो सभी का एब्सोल्युटली सेम होगा। आपको बच्चों ये जो लाइन थी और ये जो कर्व था, इन्होंने जहां एक दूसरे को कट किया, आपको इनके मिड पॉइंट का लोकस निकालना है। बच्चों ये जो कॉर्ड बनकर आई है, आपको इसके मिड पॉइंट का, इसके मध्य बिंदु का बिंदुपथ ज्ञात करना है। तो हम एक काम करते हैं बच्चों, यहाँ पर ये जो आपको लाइन दे रखी है और ये जो कर्व दे रखा है, इन दोनों की इक्वेशन को हम साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हैं। और साइमल्टेनियसली सॉल्व करने का तरीका ये होता है कि एक जगह से y या x की वैल्यू निकाल कर दूसरे में रख दी जाए। लाजमी है लाइन से y की वैल्यू निकालकर कर्व में रखना मेरे लिए आसान है। So I am going to put this value of y from the equation of line into the equation of curve, which is m x plus c whole square over b square is equal to one. और इसे आप सॉल्व कर सकते हो बच्चों, आप इसे सॉल्व करके देखिए, आपको फाइनली मिलेगा a square m square plus b square into x plus two m c into a square into x और प्लस साथ में बच्चों आपको मिलेगा क्या, आपको मिलेगा ए स्क्वायर, यदि आप कॉमन निकाल देंगे तो c square minus b square is equal to zero. Hope मैंने सही लिखा, एक बार वेरीफाई कर लीजिएगा। Now it is a quadratic equation in x. बच्चों जब कभी आप किसी लाइन और किसी कर्व की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर रहे हैं, मतलब आप उन दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट्स के बारे में बात कर रहे हैं। मैं मान लेता हूं साहब इनका एक इंटरसेक्शन पॉइंट है ए और दूसरा पॉइंट है बी। भाई मैंने इनका एक प्रतिच्छेदी बिंदु ए मान लिया जिसके कोऑर्डिनेट्स एक्स वन वाई वन है, और दूसरा पॉइंट मैंने बी मान लिया जिसके कोऑर्डिनेट्स बच्चों एक्स टू वाई टू है। भाई आपने ए मान लिया एक्स वन वाई वन और B x two y two मान लिया साहब, बिल्कुल ठीक बात है। अब इससे हमारे पास में x की दो वैल्यूज आएंगी, ऑब्वियसली वो दो वैल्यूज जो होंगी वो एक्स वन और एक्स टू होंगी। भाई x की जो दो वैल्यूज होंगी वो एक्स वन और एक्स टू होंगी। भाई यहाँ पर आप जब दोनों को सॉल्व कर रहे हैं तो आपको दो पॉइंट्स मिल रहे हैं, दो पॉइंट्स मतलब ए और बी के कोऑर्डिनेट्स मिल रहे हैं। आपने जो है यहाँ पर आ, उनके कोऑर्डिनेट्स मिल रहे हैं और चूंकि x में बन रही है इक्वेशन इसलिए यहाँ पर उन दोनों पॉइंट की एब्सिसा आएंगी। सो, अगर मैं इंटरसेक्शन पॉइंट को एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू मान लेता हूँ तो लाजमी है बच्चों इस इक्वेशन के रूट्स होंगे एक्स वन और एक्स टू, क्योंकि ये एक्स में क्वाड्रेटिक है। और बच्चों इस कारण से आप कह सकते हैं कि x one plus x two बराबर क्या, x one plus x two बराबर होगा बच्चों ये minus two m c a square over a square m square plus b square. So ये x की आपके पास में बच्चों जो दो वैल्यूज आई उन दोनों का सम आया। अब प्रैक्टिकली बात यहाँ पर यह है साहब कि ना तो आपको x1 में या x2 में कोई दिलचस्पी है, भाई आपको x1 x2 में कोई दिलचस्पी नहीं है, आपको जो है x1 plus x two में भी कोई दिलचस्पी नहीं है। अगर आपको दिलचस्पी किसी बात में है तो बच्चों इनके mid point के लोकस में है। सो, इनका जो mid point है भाई, पहली बात तो ये कि आपने आपने मान लिया उनको x1 और x2, तो आपके पास में sum of roots minus b upon a आ गया, लेकिन आपको तो बच्चों इन दोनों का मीन लेना है क्योंकि आपको mid point लेना है। तो mid point क्या होगा बच्चों, इसे टू से डिवाइड कर देंगे, टू से डिवाइड कर देने पर बच्चों टू से टू कैंसिल हो जाएगा और इस तरीके से x one plus x two by two आ जाएगा। ये कुछ आ गया बच्चों। अब एक काम करते हैं बच्चों, जिस mid point का आपको लोकस बताना है उसे पी सपोज कर लेते हैं और उसके कोऑर्डिनेट्स को मैं एच और के मान लेता हूं। बच्चों यदि मैं उसे एच और के मान लेता हूं तो x one plus x two by two is equal to क्या हो जाएगा, एच। भाई मैं फिर बोल रहा हूं, जब आपने दोनों की इक्वेशंस को साइमल्टेनियसली सॉल्व किया तो आपने उनके इंटरसेक्शन पॉइंट ही निकाले हैं, पर आपको इंटरसेक्शन पॉइंट में कोई दिलचस्पी नहीं है, आपको तो उनके इंटरसेक्शन पॉइंट के mid point का लोकस बताना बच्चों, और उससे आप अगर एच के मान लेते हैं तो x one plus x two by two होगा, जिसे आपने नाम दे दिया एच। ये साहब अब यहां से बच्चों c की वैल्यू यदि मैं निकाल लेता हूं तो c की वैल्यू आ जाएगी बच्चों माइनस एच आ जाए और a square m square plus b square है और अपॉन में क्या m into a square. So ये आपको c की वैल्यू मिलेगी। This is the value of c आपके पास में आ गई बच्चों। अब ये जो mid point है बच्चों वो इस लाइन पर लाई कर रहा है, भाई mid point लाइन पर लाई कर रहा है। mid point क्या, जिसे आपने एच के माना है, since it is lying over the line y equals to m x plus c, so naturally it will satisfy the equation of line. बच्चों ये लाइन की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा तो ये लीजिए k equals to m h plus और c की वैल्यू कितनी है, c की वैल्यू यहाँ रखे दीजिए बच्चों, और मल्टीप्लाई भी हाथ के हाथ कर ही देते तो h a square m square plus H B square upon में कितना बच्चों एम ए स्क्वायर। और आप एलसीएम वगैरह लेकर जरा ढंग से इसे सॉल्व कर लीजिए बच्चों। फाइनली आप पाएंगे minus H B square over M A square. भाई जब आप एलसीएम लेंगे, एम ए स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, एम ए स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला जो टर्म है वो इस वाले टर्म से कैंसिल हो जाएगा और फाइनली यही आएगा। वेरीफाई कर लीजिएगा बच्चों, मैं कभी कभार ही डायरेक्ट लिखता हूँ, मैंने यहाँ लिख दिया, मेरे ख्याल से आप में से किसी को कोई आपत्ति नहीं होना चाहिए। बड़ी छोटी सी बात है, पहले हम ए स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, फाइनली आपके पास में ये आ जाएगा। सो, अ, बच्चों जो mid point था जिसके कोऑर्डिनेट्स को आपने एच के माना था वो क्या हो गया, उसे मैं लिख सकता हूँ minus B square over A square into M into H into H. बच्चों ये, अ, जो mid point था जिसके कोऑर्डिनेट्स को आपने एच और के माना था उसके दोनों एच और के यानी एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स में रिलेशन एस्टेब्लिश हो गया बच्चों। अब आपको तो mid point का लोकस बताना है। सो I can say बच्चों locus of H K, H K का लोकस क्या होगा, एच के का लोकस हो जाएगा बच्चों y equals to minus B square over A square M into x. भाई आपने उसको जनरलाइज कर दिया और mid point का जो लोकस होगा, मध्य बिंदु का जो बिंदु पथ होगा, उसी को तो आप कहते हो बच्चों diameter. So what is this, this equation is nothing but the equation of diameter in ellipse. बच्चों ये ellipse में दीर्घवृत्त में, अ, व्यास की समीकरण आ गई। बच्चों देखिए यहाँ जितनी भी पैरेलल कॉर्ड्स हैं उनकी विशेषता ये कि उन सभी का एम सेम है, केवल सी अलग-अलग है। सो मेरा जो बेसिक मोटो था एच के को लोकस निकालना था मुझको, मतलब मुझे अल्टीमेटली उस सी को ही एलिमिनेट करना था, क्योंकि ये तो एक बा-, बात है कि इस पर्टिकुलर लाइन का सी सी है, अदरवाइज अगली लाइन का सी सी डैश होगा, किसी का डी होगा, किसी का लेमडा, किसी का लेमडा डैश, किसी का डी डैश वगैरह वगैरह। बच्चों या जितनी भी लाइन्स होंगी उन सबका सी डिफरेंट होगा, लेकिन एन एम सबका सेम होगा। सो बच्चों जो वेरिएबल है आपको उसी को एलिमिनेट करना होता है। लोकस निकालने का एक ही हमारा उद्देश्य, गोल, पर्पस, मोटो होता है। हमें जो भी वेरिएबल आपके पास में आ रहा है जिसे आपने अपने मर्जी से सपोज किया, यूं कहा जाए बच्चों, that has to be eliminated. Obviously all of these parallel chord will have same gradient but different value of c. So found the value of c, put down the value of c over here, I get बच्चों this is of, this is locus बच्चों, ये ellipse का लोकस आ गया बच्चों, सॉरी ellipse का, आ, diameter आ गया। तो diameter की इक्वेशन ये, आप diameter की इक्वेशन को ऐसे भी फाइंड आउट कर सकते थे और एक काम कर सकते थे बच्चों की अगर आपको diameter की इक्वेशन निकालनी है और यदि आपको किसी बच्चों, आ, किसी भी कर्व में, क्वाड्रेटिक कर्व ऑफ कोर्स में, अगर आपको बच्चों अगर किसी कॉर्ड का mid point given हो तो आप उसकी इक्वेशन कैसे निकालते हो, उसकी इक्वेशन को निकालते बच्चों t equals to S one से। यदि मैंने मान लिया कि साहब mid point जो है वो एच के है तो उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, टी का मतलब एक्स X one over a square plus y, y one over b square minus one. और एस वन का मतलब होता है एक्स की जगह पर पूरी तरह से एक्स वन रख दीजिए, जबकि एक्स वन की वैल्यू एच है। और एस वन का मतलब होता है वाई की जगह पर आप के रख दी, वाई की जगह पर वाई वन रख दीजिए, जबकि यहाँ पर वाई वन की वैल्यू बच्चों के है minus one. Minus minus cancel हो जाएंगे और इस तरीके से बच्चों आपके पास में, अ, जो कॉर्ड है, if you know the, uh, coordinates of mid point, अगर आपके पास में mid point के कोऑर्डिनेट्स हैं, यदि बच्चों मध्य बिंदु के बिंदु पथ हैं, अ, म-, आपके पास में मध्य बिंदु है तो उसकी इक्वेशन कैसे निकाली जाती है, कुछ ही आ जाएगी। अब ऑफकोर्स इक्वेशन तो काफ़ी बड़ी सारी आएगी बच्चों, पर मैं यहाँ पर अगर ये जो कॉर्ड आई, ये जो कॉर्ड आई बच्चों, यदि मैं इस कॉर्ड की केवल ग्रेडियंट के बारे में बात करूं, इसके स्लोप के बारे में बात करूं, जिसे हम लोग एम से रिप्रेजेंट करते हैं, then how to determine slope of any line. बच्चों आप स्लोप को निकालने के लिए you just keep y on one side and take all the rest terms on another side. आप वाई को एक तरफ रखेंगे और बाकी सभी को एक तरफ ले जाएंगे बच्चों, तो इसे आप यहाँ ले जाएंगे और उसके बाद में फिर वाई का जो कोफिशिएंट है के अपॉन बी स्क्वायर, उससे डिवाइड कर देंगे। आप पाएंगे बच्चों minus b square over a square into h over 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 यहाँ पर के, ये कुछ आएगा बच्चों। भाई ये जो, ये जो कॉर्ड आई, ये जो जीवा आई बच्चों, भाई अगर आपको मैंने, अ, जो है आपको सिंपली ये दे रखा है कि ये कोई कॉर्ड है और आपको इसके mid point का लोकस बताना है, जबकि आपको ये गिवन है कि इस कॉर्ड की ग्रेडियंट एम है। मैं यूं कह रहा हूं बच्चों कि आपको इसमें कोई कॉर्ड गिवन है जिसकी ग्रेडियंट कितनी है एम, और आपको उसके, म, कॉरस्पॉन्डिंग Diameter बताना है, यानी कि आपको उसके mid point का लोकस बताना है बच्चों, आपको उस कॉर्ड के mid point का लोकस बताना है। तो बच्चों इसकी ग्रेडियंट आपने निकाली, भाई y को एक तरफ रखा, x को दूसरी तरफ लेकर y के कोफिशिएंट से डिवाइड कर दिया, फाइनली यह आएगा बच्चों। और इस, अ, रिलेशन को मैं k बराबर minus b square over a square into m into h मैं लिख सकता हूँ। ये आपके पास में आया और इसे ये आप देखिए तो ये इक्वेशन वही आ रही है बच्चों जो थोड़ी देर पहले आई थी, और उसको आप जनरलाइज करेंगे, इसका लोकस आप बताएंगे बच्चों तो फाइनली यही आएगा। सो ellipse में Diameter की इक्वेशन दीर्घवृत्त में बच्चों उसके व्यास की समीकरण जो होगी वो क्या होगी, minus b square over a square into m upon में आ रहा है एम इंटू एच एक्स, ये आपके पास में बच्चों। और आप देख सकते हैं ये जो इक्वेशन आई है y is equal to minus b square over a square m into x, ये जो आपके पास में रिलेशन आया है बच्चों, आप ध्यान दीजिए, this is a linear equation in x and y. बच्चों ये एक लीनियर इक्वेशन आई है, linear equation in x and y, x और वाई की बच्चों एक रैखिक समीकरण है, यानी if it is a linear equation undoubtedly बच्चों this represents a straight line, ये बच्चों एक सरल रेखा होगी। So we can also say one more thing बच्चों कि किसी भी ellipse का जो Diameter होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होता है। भाई कहने को हम कह सकते हैं कि सर Diameter है तो obviously that would be a straight line, but भाई mid point का लोकस निकालना हो सकता था, mid point का लोकस एक स्ट्रेट लाइन ना आते हुए बच्चों आ, कुछ और आ जाता, एक स्ट्रेट लाइन ना आते हुए सपोज कोई पैराबोला बन जाता, कुछ ellipse ही बन जाता, वापस से हाइपरबोला बन जाता, सर्कल बन जाता, कुछ और बन जाता। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा अगर इसको जस्टिफाई कर दो तो ज़्यादा बेहतर होगा बच्चों। As you can see this is a linear relationship between an x and y, so I can say this is a linear equation, so I can say the diameter of an ellipse would be a straight line. बच्चों वो एक सरल रेखा होगी। और लगे हाथों एक छोटी सी बात हम यहाँ पर और समझ सकते हैं कि as you can see this equation is quite comparable to y equals to m x. बच्चों ये y बराबर एम एक्स, मैं इसे m डैश लिख देता हूं क्योंकि m यहां पर ऑलरेडी लिखा हुआ है, सो डोंट गेट कंफ्यूज कि ये m और ये m सेम है। पर मुद्दे की बात ये बच्चों कि as this relation is the equation of a straight line which could be compared with the relationship y equals to m dash x, so I can say ये इसको इससे कंपेरेबल है। इसका मतलब ये जो diameter होगी, ये जो व्यास होगी बच्चों, वो ओरिजिन से पास होने वाली लाइन होगी। ये जो diameter होगा बच्चों, ये जो diameter है ये कहां से पास हो रहा है बच्चों, ओरिजिन से पास हो रहा है। ये लीजिए साहब ओरिजिन यानी कि जीरो जीरो। सो अवश्यम भावी रूप से बच्चों किसी भी ellipse, किसी भी दीर्घवृत्त का जो diameter होता है बच्चों वो ओरिजिन से पास होता है। और बाई चांस ये जो ellipse आपको दे रखा है बच्चों, इसके लिए जो ओरिजिन है वही इसका सेंटर भी है, इसका सेंटर ओरिजिन ही है। या फिर मैं यूं भी कह सकता हूं बच्चों, मैं यूं कह सकता हूं कि किसी भी ellipse का diameter हमेशा उस ellipse के सेंटर से पास होता है। I repeat बच्चों, किसी भी ellipse का diameter, किसी भी ellipse का diameter हमेशा कहां से पास होता है बच्चों, उसके सेंटर से, उसके केंद्र से गुजरता है। नोट डाउन कर लीजिएगा। सो ये आपके पास में बच्चों mid point का लोकस निकालने का एक तरीका ये भी था, mid point का लोकस निकालने का एक तरीका ये भी था। लाजमी ये वाला तरीका काफ़ी छोटा था बच्चों, इस पर थोड़ी सी हमको ज़्यादा टाइम लगा। अदरवाइज फाइनली लोकस जो आया बच्चों वो एक स्ट्रेट लाइन आया और उसी लोकस को हम लोग कहते हैं बच्चों स्ट्रेट लाइन, और वो एक ऐसी स्ट्रेट लाइन आई है जो कि ओरिजिन से पास होती है। अवश्यम भावी रूप से बच्चों किसी भी ellipse का जो diameter है वो ellipse के सेंटर से पास होगा। Everything has to be noted down into your copy. बच्चों एक सिंपल सी प्रॉब्लम आप कीजिएगा। आपको एक ellipse दे रखा है बच्चों 16x square plus nine y square is equal to one. ये आपको एक ellipse दे रखा है बच्चों, और इसमें आपको कोई कॉर्ड दे रखी है three x minus two y plus one equals to zero. आप एक सिंपल सा सम लिखिएगा बच्चों, determine, determine equation of diameter corresponding to this chord in this ellipse. Determine equation of diameter corresponding to this chord in this ellipse. Video को रोकिए और करिए बच्चों। देखिए यहां पर आपको जो दे रखी है इक्वेशन, ऐसा तो बोला भी गया था प्रश्न में ellipse, लेकिन अगर नहीं भी बोला हो तो भी हमें देखकर ही समझ में आ रहा है कि हाँ बस ये तो एक ellipse की इक्वेशन है।
ये बच्चों एक ellipse की इक्वेशन है और उस ellipse का हमें क्या बताना है, उस ellipse का बच्चों ellipse में गिवन कॉर्ड के कॉरेस्पॉन्डिंग हमको diameter बताना। तो ये लीजिए बच्चों, ये रहा ellipse sixteen x square plus ये, तो इसे आप x square over one by sixteen अगर लिखते हैं और फिर बच्चों वो जो नाइन वाई स्क्वायर है उसे वन बाय नाइन लिखते हैं, तो मैं नहीं समझता कि कोई दिक्कत होना चाहिए। ए स्क्वायर की वैल्यू वन बाय सिक्सटीन है और बी स्क्वायर की वैल्यू वन बाय नाइन है। ऑफ कोर्स बच्चों बी स्क्वायर की वैल्यू ज़्यादा है और ए स्क्वायर की वैल्यू कम है, मतलब यहाँ वाई एक्सिस मेजर एक्सिस और एक्स एक्सिस बच्चों माइनर एक्सिस है। Diameter की इक्वेशन बताते समय हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन सी एक्सिस मेजर है और कौन सी बच्चों माइनर है। मुद्दे की बात यह है कि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर की वैल्यू ये है और इसमें आपको कोई कॉर्ड दे रखी है बच्चों, जिस कॉर्ड की इक्वेशन है three x minus two y plus one equals to zero. आपको इस गिवन ellipse में इस कॉर्ड के कॉरेस्पॉन्डिंग diameter बताना है। इसका मतलब क्या है कि इस कॉर्ड के पैरेलल आप जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करोगे, आप उन सबके जब मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दोगे तो जो मिलेगा आपको वो बताना है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा बच्चों कि ये आपको एक कॉर्ड दे रखी है, अब आपको इस कॉर्ड के कॉरेस्पॉन्डिंग diameter बताना है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं कि इस कॉर्ड ने या इस लाइन ने जब इस ellipse को कट किया, इस लाइन ने इस ellipse को जब कट किया तो उनके जो mid point है उसका आपको लोकस बताना है। या दूसरी भाषा में यूँ कहा जाए कि इस कॉर्ड के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स होंगी या इस लाइन के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स होंगी उनके mid point का आपको लोकस बताना, क्योंकि ये भी जरूरी नहीं है, हो सकता है बच्चों ये लाइन इस ellipse को कट ही नहीं कर रही हो। भाई कोई लाइन किसी ellipse को कट करे ऐसा जरूरी भी तो नहीं है ना, हो सकता है वो लाइन ellipse के बाहर ही हो, क्योंकि हो सकता है किसी ने दिमाग चलाया हो अभी वीडियो को पॉज करके और देखा हो सर ये लाइन तो इसको कट ही नहीं कर रही, भाई तो ये तो मैंने मेरी मर्जी से दिया, पर एक बात है कि कट कर रही हो या नहीं कर रही हो, एक बात सर्टन है बच्चों ये लाइन कट नहीं कर रही तो क्या हो गया, इसके पैरेलल इनफाइनाइट लाइन्स होंगी और ऑफकोर्स उन इनफाइनाइट लाइंस में से भी इनफाइनाइट लाइंस इस ellipse को कट करेंगी, वो तो करेंगी और उनके तो मिड पॉइंट्स को आप ज्वाइन कर सकते हो, तो वहां कोई पाप नहीं होगा बच्चों। चलिए एनीवेज, सो यहां से आप y equals to m x plus ये इससे अगर इस तरह से कंपेयर करते हैं तो आप देखेंगे बच्चों m की वैल्यू थ्री बाय टू। तो आपने क्या देखा बच्चों अभी थोड़ी देर पहले आ, कि अगर किसी ellipse जिसकी इक्वेशन ये है मैं किसी कॉर्ड के कॉरेस्पॉन्डिंग diameter की इक्वेशन ये होती थी, भाई m क्या था उस उस कॉर्ड की ग्रेडियंट। ऑफ कोर्स डिफरेंट जो कॉर्ड होंगे उनका c डिफरेंट होगा, लेकिन सबका m तो सेम होगा। तो इक्वेशन ऑफ diameter क्या होगी, y इक्वल्स टू माइनस और b स्क्वायर की वैल्यू कितनी बच्चों, b स्क्वायर की वैल्यू है वन ओवर नाइन, ए स्क्वायर की वैल्यू है बच्चों वन ओवर सिक्सटीन और m की वैल्यू है बच्चों थ्री बाय टू और into x. So this is what equation of diameter. मतलब ये जो लाइन आपको दे रखी है, इस लाइन के पैरेलल जितनी भी लाइंस होंगी उनके मिड पॉइंट्स को जब आप ज्वाइन करोगे बच्चों तो आपको ये मिलेगा y equals to minus b square, जबकि बी स्क्वायर की वैल्यू ये a square into m, m इस लाइन की ग्रेडियंट थी जो आपको दे रखी थी बच्चों, इनटू एक्स। भाई जो Diameter आएगा ऑफकोर्स उसकी ग्रेडियंट जो है वो एम डैश आएगी, और एम डैश की वैल्यू आप निकाल सकते हैं क्या है। यहाँ एम तो जो लिखना है वो किसकी ग्रेडियंट लिखनी होती है, कॉर्ड की ग्रेडियंट लिखनी होती है। अगर आप इस Diameter की ग्रेडियंट देखेंगे तो इस Diameter की जो ग्रेडियंट आ रही है बच्चों एम डैश जिसे मैं मान लेता हूं वो तो minus b square over a square into m आएगी। Diameter की gradient minus b square over a square into m आएगी बच्चों। नोट डाउन कर लीजिएगा और ये भी जो कुछ कुछ लिखा है बच्चों इसे भी पूरी तरह से कॉपी कर लीजिएगा। और हम आगे अब बढ़ते हैं, हम इसे लेकर आगे बढ़ते हैं बच्चों। और चलिए साहब, अभी हम लोगों ने देख लिया साहब कि किसी ellipse में Diameter क्या होता है, किसी दीर्घवृत्त का व्यास क्या होता है बच्चों। अब आ, हमें देखना है यहाँ पर कॉन्जुगेट Diameter के बारे में। We will talk about conjugate diameter, जिसे संयुग्मी व्यास अगर हिंदी में कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा बच्चों। ऐसे दो Diameter जो एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग हो, भाई ऐसे कोई दो Diameter जो एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग हो, मतलब सपोज कीजिए कोई आपके पास में दो डायम, दो डायमीटर्स हैं, एल वन और एल टू, और दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग हैं। मेरे कहने का मतलब क्या, मैं आपको डायग्राम से बताता हूँ बच्चों। ये लीजिए, आपको ये कोई ellipse दे रखा है, दे रखा है। अब इस ellipse में बच्चों आपको एक Diameter दे रखा है ये, ऑब्वियसली सर्टनली श्योर है बच्चों कि Diameter सेंटर से पास होगा, वो आप देख चुके हो अभी थोड़ी देर पहले, ओरिजिन से पास हो रहा है बच्चों। ellipse में एक Diameter ये है और इसी ellipse में बच्चों एक दूसरा Diameter आपके पास में ये है, ये लीजिए, ये दोनों Diameter है। ऑब्वियसली दोनों Diameter कहाँ से पास होंगे, आ, दोनों डायमीटर्स जो होंगे बच्चों वो ellipse के सेंटर से पास होंगे, मतलब उनका इंटरसेक्शन पॉइंट और कुछ नहीं बच्चों, वो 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 ओरिजिन होगा भाई। चूंकि दोनों ओरिजिन से पास हो रहे हैं मतलब दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट स्वाभाविक बात है बच्चों ओरिजिन ही होगा। अब ये दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter है, ये दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter से मतलब क्या कि आपको एक Diameter ये दे रखा है y equals to m one x और दूसरा Diameter दे रखा है ये, और दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter है। एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग क्या मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों कि ये वाला जो Diameter है इसके पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स आप ड्रॉ करोगे, इसके पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करोगे और उनके मिड पॉइंट्स को आप जब ज्वाइन करोगे, इनके मिड पॉइंट्स को जब आप ज्वाइन करोगे बच्चों तो आपको कौन सा आ, क्या मिलेगा, ये वाली लाइन। और ठीक इसी प्रकार से यदि आपने ये जो रेड वाली लाइन थी बच्चों इसके पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करी, इसके समानांतर जितनी भी जीवाएं आपने खींची बच्चों, उन सभी पैरेलल कॉर्ड्स के मिड पॉइंट को जब आप ज्वाइन कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगी बच्चों, ये ग्रीन वाली लाइन।
ये रेड Diameter और जो ग्रीन Diameter बच्चों, ये दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter है। अभी मैंने आपको लाइन के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बताया कि इस लाइन के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स आप लोग ड्रॉ कर रहे हैं उनके मिड पॉइंट्स को जब आप ज्वाइन कर देते हैं तो जो आपको मिलता है बच्चों वो Diameter कहलाता है। तो जैसे मैंने बोला कि इस ellipse में इस, अ, कॉर्ड के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बताइए, मतलब आप इसके पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स होंगे उनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दीजिए, उसकी इक्वेशन बताइए, यही आपको बोला था मैंने। ठीक उसी तरह से मैं फिर से बोल रहा हूँ बच्चों, मैं फिर से बोल रहा हूं यहाँ पर कि यहाँ पर आपको सपोज कीजिए कि कोई दो lines y equals to m one x और y equals to m two x एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter दे रखे, एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameter दे रखे। देखिए मैं ellipse को ड्रॉ करता हूँ, ये रहा ellipse है बच्चों, और यहाँ पर आपको एक लाइन, एक लाइन ये दे रखी y equals to m one x दे रखी बच्चों, और दूसरी लाइन आपको दे रखी है y equals to m two x, ये लीजिए। और बात ये कह रहा हूं मैं आपसे कि ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameters हैं, ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameters हैं। उसका तात्पर्य यह है कि यदि आपने इस Diameter या इस कॉर्ड के पैरेलल जितनी भी लाइंस ड्रॉ करी, इस Diameter के पैरेलल आपने जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करी, इसके समानांतर जितनी भी जीवाएं आपने खींची बच्चों, उन सभी जीवाओं के मध्य बिंदुओं को यदि आपने ज्वाइन कर दिया, उन सभी जीवाओं के मध्य बिंदुओं को यदि आपने ज्वाइन कर दिया तो आपको जो मिलेगा बच्चों वो उसका Diameter होगा। So y equals to m one x के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स होंगी उनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे तो आपको कौन सी लाइन मिल जाएगी बच्चों, y equals to m two x, यानी कि रेड लाइन। ठीक इसी तरह से यदि मैंने y equals to m two x, यदि मैंने y equals to m two x के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करी, इसके पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करूंगा और उन सबके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूंगा तो मुझे कौन सी लाइन मिल जाएगी बच्चों, ब्लू लाइन। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा भाई, किसी भी लाइन के कॉरस्पॉन्डिंग Diameter आप निकालते हैं तो उसका मतलब ये है कि आप उस लाइन के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करते हैं उनके मिड पॉइंट को आप ज्वाइन कर देते हैं, उसी को कहते हैं diameter corresponding to that line in the given curve, जैसे यहाँ पर वो कर्व ellipse है। ठीक इसी प्रकार से जब मैं बोल रहा हूँ कि ये दोनों एक दूसरे के कॉरस्पॉन्डिंग Diameter है, मतलब y equals to m one x के पैरेलल जितनी भी लाइंस होंगी उनको ज्वाइन कर, उनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करने पर आपको y equals to m two x मिलेगा। और ठीक इसी तरह से y equals to m two x के पैरेलल जितनी भी लाइंस होंगी उनके मिड पॉइंट को ज्वाइन कर देने पर आपको मिलेगा बच्चों y equals to m one x। और अभी हमें बच्चों यहाँ पर इन दोनों कॉरस्पॉन्डिंग Diameters के बीच में कुछ रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करनी है वन बाय वन। हम उन रिलेशनशिप को देखते हैं। सबसे पहले जो है साहब, अ, यहाँ हम लोग अगर बात करें कि ये दोनों y equals to m one x, वही y equals to m one x अगर कोई लाइन है तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग Diameter क्या होगा, आप जरा सोचिए। इसके कॉरस्पॉन्डिंग Diameter होगा साहब y equals to minus b square over a square into m one into x.
होगा बच्चों। भाई मैं आपसे सिंपल यही बोलता कि determine equation of diameter corresponding to y equals to m one x in ellipse x square over a square plus y square over b square equals to one. तो आप क्या बोलते हैं सर इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बड़ा सिंपल है, y equals to minus b square over a square into m into x. यही अभी थोड़ी देर पहले देखा था भाई, y equals to किसी लाइन के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter निकालना है तो वैसे ही निकालते हो आप, तो इस लाइन के कॉरेस्पॉन्डिंग गिवन ellipse में Diameter ये होगा, और आप बोल रहे हो Diameter ये है और वो बोल रहे हैं कि y equals to m two x इसका कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter है, मतलब इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये है। आप बोल रहे हो कि इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये होगा और प्रश्न बनाने वाला बोल रहा है कि इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये है, तो ऑब्वियसली दोनों सेम होंगे और दोनों सेम होंगे तो दोनों के, अ, कोफिशिएंट्स को कंपेयर कर लीजिए। यहाँ पे y का कोफिशिएंट वन, यहाँ भी वन, यहाँ पर x का जो कोफिशिएंट है वो यहाँ पर लगेगा, और इस तरीके से बच्चों minus b square over a square into m one is equal to क्या आ जाएगा m two. So that I can say बच्चों m one m two is equal to minus b square over a square. So बच्चों यदि y equals to m one x and y equals to m two x are corresponding diameters with respect to each other, then m one m two की वैल्यू बच्चों minus b square upon a square होगी। यदि y बराबर एम वन एक्स और y बराबर एम टू एक्स एक दूसरे के सापेक्षिक संयुग्मी व्यास हैं तो उन दोनों की प्रवणताओं का गुणनफल, उन दोनों की ग्रेडियंट, उन दोनों की स्लोप्स का प्रोडक्ट बच्चों minus b square upon a square होगा। होप आपको ये बात समझ में आई है। हम ऐसे ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर मैं आपसे बोलता कि ellipse, जरा सुनिएगा, यदि मैं आपसे बोलता कि साहब ये ellipse है और इस ellipse में y equals to m two x के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बताइए, मैं आपसे बोलता बच्चों x square over a square plus y square over b square equals to one में y equals to m two x के कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बताइए, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter की इक्वेशन आप बोलते हैं sir minus b square over a square into m, जबकि एम की वैल्यू एम टू है। ये मैं आपसे फिर बोल रहा हूँ बच्चों, इस ellipse में इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter बोलता तो आप बोलते ये, और प्रश्न बनाने वाला बोल रहा है कि ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameter है, मतलब इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये है, तो प्रश्न बनाने वाला बोल रहा है भैया इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये है, और आप बोल रहे हो नहीं इसके कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter ये है, तो जब दोनों ही एक ही बात है तो बच्चों दोनों को कंपेयर करेंगे, लाजमी है बच्चों, फिर वही घिसी पिटी सी बात आएगी और चेक कर लीजिए एम वन एम टू बराबर minus b square upon a square आ जाएगा। So I can say if y equals to m one x and y equals to m two x are corresponding diameters in ellipse x square over square plus y square over b square equals to one, then slope of their product, slope of their gradient would be equals to बच्चों minus b square upon a square. पहली बात तो ये बच्चों, यहां मैं एक छोटी सी बात आपको लगे हाथों और बताता हूं। कॉरस्पॉन्डिंग डायमीटर्स या कॉन्जुगेट डायमीटर्स, ज्यादा मॉडिफाइड ज्यादा प्रिसाइज तो यही होगा कि कॉन्जुगेट डायमीटर्स बोलो बच्चों। कॉन्जुगेट Diameter का सबसे बेहतरीन एग्जांपल मेरे दिमाग में अगर कोई आता है बच्चों तो वो आता है मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस। बच्चों ये रहा ellipse, ये रहा ellipse. अब ellipse में ये मेजर एक्सिस है, दीर्घाक्ष जिसे हम बोलते हैं। अब इस मेजर एक्सिस के पैरेलल आप जितनी भी कॉर्ड्स ड्रॉ करेंगे और आप उन सबके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे तो आपको क्या मिलेगी बच्चों, Minor axis. भाई ellipse में आपने ये कौन सी एक्सिस ली? मेजर एक्सिस, दीर्घाक्ष। अब इस दीर्घाक्ष के पैरेलल आप बहुत सारी कॉर्ड्स ड्रॉ कर सकते हैं। ऑब्वियसली मेजर एक्सिस के parallel you can draw n number of chords और उनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे बच्चों तो आपको क्या मिलेगी? Minor axis. So minor axis is the corresponding diameter to the major axis. बच्चों मेजर एक्सिस के कॉरेस्पॉन्डिंग diameter क्या होगी? माइनर एक्सिस, क्योंकि मेजर एक्सिस के पैरेलल जितने भी कॉर्ड्स ड्रॉ करेंगे ऑब्वियसली वो सभी एक्स एक्सिस के पैरेलल होंगी और उनके मिड पॉइंट्स को आप ज्वाइन करेंगे तो आपको क्या मिलेगी बच्चों? Minor axis. So I repeat, minor axis, minor axis is diameter corresponding to major axis in ellipse है बच्चों। लाइकवाइज अगर मैं इस माइनर एक्सिस, इस माइनर एक्सिस के पैरेलल बच्चों में इनफाइनाइट कॉर्ड्स ड्रॉ कर सकता हूं, मैं इसके समानांतर अनंत जीवाएं खींच सकता हूं और उन इनफाइनाइट कॉर्ड्स के मिड पॉइंट को ज्वाइन कर दूंगा बच्चों तो मुझे क्या मिलेगी? Major axis. माइनर एक्सिस के पैरेलल आपने इनफाइनाइट कॉर्ड्स ड्रॉ करी, उनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो वो क्या होगी बच्चों? Major axis. You can say major axis and minor axis are conjugate diameters in an ellipse. बच्चों मेजर एक्सिस के पैरेलल जितनी भी कॉर्ड्स हैं उनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करेंगे माइनर एक्सिस बनेगी। ठीक इसी तरह से माइनर एक्सिस के पैरेलल और जितनी भी कॉर्ड्स हैं उनके मिड पॉइंट को ज्वाइन करेंगे बच्चों तो मिलेगी आपको major axis. So they both are conjugate diameters with respect to each other. लेकिन वहां पर आप अगर m1 m2 बराबर minus b square upon a square लगाने जाएंगे तो वो नहीं लग पाएगा बच्चों। बाई चांस ये दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होते हैं, मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस परपेंडिकुलर होते हैं। सो m1 m2 बराबर क्या आएगा बच्चों उस केस में? Minus one. You know that if two lines are mutually perpendicular then their slopes product is given by is equals to minus 1. So of course, as far as this relation is concerned, बच्चों, of course this relation is always applicable except major axis and minor axis. Major axis, minor axis के केस में बच्चों ये applicable नहीं हो पाएगा। उसके पीछे एक छोटा सा बड़ा सिंपल सा रीजन ये है बच्चों, क्योंकि उन दोनों की ग्रेडियंट का प्रोडक्ट जो होता है वो माइनस वन होता है। आप यूं भी समझ सकते हैं, यूं भी कह सकते हैं कि जहां एक लाइन का प्रोडक्ट जीरो, एक लाइन की ग्रेडियंट जीरो है, वहीं दूसरी लाइन की ग्रेडियंट इन्फिनिटी है। एक लाइन की ग्रेडियंट कितनी बच्चों? जीरो, और दूसरी लाइन की ग्रेडियंट कितनी बच्चों? इन्फिनिटी। तो वहां तो एम वन और एम टू का प्रोडक्ट अगर आप निकालेंगे तो वो minus b square upon a square नहीं आएगा। Otherwise except major axis and minor axis for आप किन्हीं भी दो कॉन्जुगेट डायमीटर्स के बारे में बात करो, अवश्यम भावी रूप से उनकी स्लोप्स का product minus b square upon a square होगा। लेकिन अगर मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस की बात करें तो फिर एम वन एम टू का प्रोडक्ट बच्चों माइनस वन होगा। ये भी नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए अब मैं आगे बढ़ रहा हूं बच्चों, और जो भी कुछ मैं बना रहा हूं या बता रहा हूं वो ज़रूर से आप अपनी कॉपी में नोट डाउन किया करें। भाई ये नहीं कह रहे ये तो छोटी सी बात है, ये तो हमें समझ में आ गई, आसानी से आ गई, ऐसा है वैसा है, जो भी हो। ऑब्वियसली कुछ चीज़ें समझने में किसी को समय लगता है, कुछ चीज़ें जल्दी हो जाती हैं, भाई वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड करता है साहब। यहाँ साहब अभी थोड़ी थोड़ी ह्यूमिडिटी हो रही है और ह्यूमिडिटी होने के कारण क्या होता है, बोर्ड प्रॉपरली साफ नहीं हो पाता है।
और जब जब ह्यूमिडिटी आती है मुझे सर्दी हो जाती है। जहां एटमॉस्फेयर ने चेंज लिया मुझे सर्दी होना तय है। और आज की डेट में तो 365 दिन में से 200 दिन एटमॉस्फेयर चेंज होता है, तो 200 दिन तो मुझे सर्दी उस कारण हो जाती है, बाकी के 165 डेज मुझे और किसी कारण से सर्दी हो जाती है। Ultimately 365 days I use to suffer from cold. चलिए साहब, भले कोल्ड हो या नहीं हो, बिल्कुल हॉट सीजन हो, पर मुझे कोल्ड ही होता है। मैं वापस से आगे बढ़ रहा हूं बच्चों। अभी मैंने कॉन्जुगेट Diameter के बारे में तो बात कर ली साहब। अब Diameter बच्चों ellipse को जहां पे कट करेगा बच्चों, ये कोई Diameter था, इस Diameter ने ellipse को जहां पे कट किया बच्चा, बच्चों जिन दो पॉइंट्स पे कट किया वो कहलाएंगे बच्चों उसकी एक्सट्रीमिटीज, उसके सिरे कहलाएंगे बच्चों, उसके एंड्स वो कहलाएंगे। अब मुझे क्या करना है बच्चों, ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameters थे, ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameters थे। जैसे एक ये आ, सपोज कीजिए बच्चों, ये ellipse के सेंटर को मैंने नाम दे दिया सी, और इससे मैंने नाम दे दिया P, और ये P dash. So P and P dash are the extremities of one diameter and a Q and Q dash, Q and Q dash are the extremities of its conjugate diameter. P और P डैश किसकी एक्सट्रीमिटीज है बच्चों, किसी एक Diameter की, और Q और Q डैश उसके कॉन्जुगेट की। कॉन्जुगेट मतलब क्या, इसके पैरेलल जितनी कॉर्ड्स खींचोगे उनका Diameter ये बनेगा, लाइकवाइज इसके पैरेलल जितनी कॉर्ड्स खींचोगे उनका Diameter ये बनेगा। होप आपको ये बात खोपड़ी में आ चुकी होगी। चलिए साहब, अब यदि मैं बच्चों P के कोऑर्डिनेट्स को सपोज कर लेता हूं A cos थीटा, भाई इसका मैंने एक्सेंट्रिक एंगल थीटा मान लिया, तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, A cos theta B sine theta हो जाएंगे। अब आप इसके, अ, जो है साहब, इसके आपने कोऑर्डिनेट्स क्या मान लिए, A cos theta B sine theta मान लिए। तो एक बात आप समझ सकते हैं बच्चों, P डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, P डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, चलो मैं वो बताता हूँ। P डैश के कोऑर्डिनेट्स को अगर आपने एक मिनट के लिए एक्स वन वाई वन मान लिया, बड़ा लॉलीपॉप है देख के हालांकि समझ में आ चुका होगा, बट स्टिल कुछ लोग जो नहीं समझे उनको बताऊं। P के कोऑर्डिनेट्स को भैया मैंने मान लिया ये, तो P डैश के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, इन दोनों का mid point है ये, so A cos theta plus X one over two is equal to zero, और इसको आप सॉल्व कर लेंगे बच्चों तो एक्स वन की वैल्यू आपको मिल जाएगी, एक्स वन की वैल्यू आप निकाल कर देखिए बच्चों माइनस ए कॉस थीटा आ जाएगी। ठीक इसी तरह से बच्चों यदि आप वाई कोऑर्डिनेट के बारे में बात करते हैं तो वाई कोऑर्डिनेट बच्चों एक का आएगा A sine theta plus Y one over two is equal to zero, और ये वाई वन की वैल्यू जो है बच्चों वो माइनस ए साइन थीटा, एक मिनट, ए साइन थीटा का है, बी साइन थीटा होगा ना वो तो, ये तो सर्कल के केस में हो जाता साहब। सो आपने क्या देखा बच्चों, अगर P के कोऑर्डिनेट्स को मैंने ये सपोज कर लिया तो Q P डैश के, P डैश मतलब उसी Diameter की दूसरी जो एक्सट्रीमिटी है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए बच्चों, minus A cos theta minus B sine theta.
भाई मैं पहले तो ये देख चुका हूं कि ये जो दोनों कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, जिनमें से एक की ग्रेडियंट को मैंने m1 नाम दिया, एक की ग्रेडियंट को मैंने m2 नाम दिया, तो इनके ग्रेडियंट के प्रोडक्ट में क्या रिलेशनशिप है वो आप लोग देख चुके हैं। अब मैं, अ, ये जो एक्सट्रीमिटीज आई हैं इन कॉन्जुगेट डायमीटर्स की, इनके एक्सेंट्रिक एंगल के बीच में रिलेशन एस्टेब्लिश करना चाहता हूं बच्चों। पहले मैंने पॉइंट एक डायमीटर का मैंने पॉइंट मान लिया A cos theta B sine theta, तो उसका जो दूसरा अपोजिट एंड है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे। बड़ा वो सिंपल सा बात थी बच्चों की, एक्चुअली में भाई ये जो है, आ, इन दोनों का mid point है भाई, ये इनका mid point होगा और, अ, mid point होगा। क्यों mid point होगा आप समझ सकते हैं, क्योंकि ये कॉर्ड है, ये कॉर्ड है बच्चों, और इस कॉर्ड का mid point सेंटर है। तो उस बेसिस पर आपके पास में जो है, अ, आपके पास में एक्स वन और वाई वन आ गए। अब आप बात करें बच्चों अगर क्यू की, भाई क्यू के को-, आपको कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं, तो क्यू के कोऑर्डिनेट्स को मैंने क्या सपोज कर लिया, आ, क्यू के कोऑर्डिनेट्स को मैंने सपोज मानना है, तो मैंने एक काम करता हूं बच्चों, इसका एक्सेंट्रिक एंगल में थीटा डैश मान लेता हूं, इसका एक्सेंट्रिक एंगल में थीटा डैश मान लेता हूं। तो चलिए पहले एक काम कीजिए बच्चों, आप पहले एम वन निकालिए। एम वन मतलब इस वाले डायमीटर का स्लोप निकालिए। तो इस डायमीटर का स्लोप क्या होगा, इस डायमीटर का स्लोप होगा बच्चों, इस लाइन का स्लोप निकालना, किसी भी लाइन का स्लोप निकालना, तो अगर आपको उनके उस पर लाइन पर लाई करने वाले दो पॉइंट्स पता हो तो स्लोप निकालना is not a big deal बच्चों। Y two minus Y one over X two minus X one, Y two minus Y one over X two minus X one, और इस तरह से बच्चों B over A tan theta आएगा। So this is the slope of this line. इस लाइन का स्लोप, इस लाइन का स्लोप हो जाएगा बच्चों B upon A tan theta हो गया। इस लाइन का स्लोप जो आएगा बच्चों वो B upon A tan theta आएगा, और ये आ चुका बच्चों। अब जैसे अगर आपने यहाँ पर जो है साहब इस पॉइंट का एक्सेंट्रिक एंगल थीटा माना तो इस लाइन का स्लोप ये आ गया, आ गया। ठीक इसी तरह से अगर इसको मैं थीटा डैश मान लूं तो एम टू की वैल्यू क्या होगी बच्चों, एम टू की वैल्यू होगी, अ, B upon A tan theta dash, B upon A tan theta dash, yes yes भाई B upon A tan theta dash इसकी वैल्यू होगी। भाई आपने अगर पॉइंट पी का एक्सेंट्रिक एंगल थीटा माना तो मतलब उसके कोऑर्डिनेट्स हो गए A cos theta B sine theta. ठीक इसी तरह से यदि बच्चों मैं क्यू का एक्सेंट्रिक एंगल थीटा डैश मान लूं तो उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बच्चों, ए कॉस थीटा डैश और B sine theta dash, A cos theta dash B sine theta dash, और उससे आप इन दोनों को ज्वाइन करने वाले लाइन की ग्रेडियंट निकालेंगे बच्चों तो Y two minus Y one over X two minus X one solving this will give you बच्चों एम टू की वैल्यू होगी। और चूंकि ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं इसलिए इन दोनों के स्लोप्स का प्रोडक्ट बच्चों आप लोगों ने देखा अभी भी आपके बोर्ड पे लिखा हुआ है minus B square upon A square, और एम वन की वैल्यू है बच्चों B upon A tan theta.
ये एम वन की वैल्यू है और एम टू की value b upon a tan theta dash है और is equal to minus b square over a square, b square से बी स्क्वायर, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल बच्चों। फाइनली आप क्या पा रहे हो, tan theta into tan theta dash बराबर minus one, because B B B square हो जाएंगे कैंसिल, ए ए ए स्क्वायर हो जाएंगे कैंसिल और फाइनली ये आएगा बच्चों। और इस बेसिस पर आपके पास में टेन थीटा डैश की वैल्यू आएगी बच्चों minus one over tan theta, so that I can say it is equal to बच्चों माइनस कॉट थीटा। और माइनस कॉट थीटा को अगर मैं cot pi by two plus theta लिखूं तो ना, माइनस कॉट थीटा को मैं यदि tan pi by two plus theta लिखूं तो मैं नहीं समझता कि दुनिया की कोई ताकत इस बात को लिखने से मुझे रोक सकती है। आई रिपीट, एम वन की वैल्यू एम टू की वैल्यू बी स्क्वायर से बी स्क्वायर ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल बच्चों, tan theta into tan theta dash की वैल्यू माइनस बी माइनस वन आएगी, टेन थीटा डैश की value minus one upon tan theta minus one upon tan theta होगा बच्चों कॉट जन थीटा, कॉट जन थीटा को मैं लिख सकता हूँ tan pi by two plus theta, so that so that I can say बच्चों थीटा डैश की वैल्यू होगी pi by two plus theta. Theta dash की वैल्यू क्या होगी बच्चों, थीटा डैश की वैल्यू हो जाएगी pi by two plus theta. मतलब यदि मैं कॉन्जुगेट Diameter की एक एक्सट्रीमिटी का एक्सेंट्रिक एंगल थीटा ले लेता हूं तो जो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो दूसरा कॉन्जुगेट Diameter होगा बच्चों उसका एक्सेंट्रिक एंगल क्या होगा, pi by two plus theta. मतलब इन दोनों के एक्सेंट्रिक एंगल में पाई बाय टू का डिफरेंस होगा, pi by two plus theta. भाई अगर मैं उसे लिखता हूं पाई बाय टू, उसे थीटा मानता हूं तो ये pi by two plus theta, आप इसे ऐसा भी लिख सकते थे, या फिर बच्चों माइनस कॉट थीटा को आप चाहें तो tan theta minus pi by two भी लिख सकते हैं, क्योंकि tan theta minus pi by two की वैल्यू भी बच्चों माइनस कॉट थीटा होगी। सो, मैं यूं कह सकता हूं कि अगर इसका एक्सेंट्रिक एंगल थीटा है तो इसका एक्सेंट्रिक एंगल या तो theta plus pi by two होगा या फिर इसका eccentric angle theta minus pi by two होगा। मतलब मैं यूं कह सकता हूं कि जो कॉरस्पॉन्डिंग सॉरी जो कॉन्जुगेट डायमीटर्स होते हैं उनकी एक्सट्रीमिटीज के एक्सेंट्रिक एंगल्स जो होते हैं, भाई अगर इसे थीटा माना तो ये theta plus pi by two होगा या फिर theta minus pi by two होगा, जो कि मैंने थीटा डैश माना था। कुल मिलाकर मैं यूं बोल सकता हूं कि थीटा माइनस थीटा डैश या फिर theta minus theta dash minus theta जो होगा बच्चों वो पाई बाय टू होगा। मतलब इन दोनों के एक्सेंट्रिक एंगल में का जो डिफरेंस होगा वो पाई बाय टू होगा। भाई हो सकता है वो बड़ा हो ये छोटा हो, वो छोटा हो ये बड़ा हो। एक बात अवश्यंभावी है कि दोनों के एक्सेंट्रिक एंगल्स का डिफरेंस पाई बाय टू होगा। अब जब मैं ये बोलता हूं कि एक्सेंट्रिक एंगल का डिफरेंस पाई बाय टू होगा तो कुछ समझदार लोग यहां पर ये निष्कर्ष निकाल लेते हैं कि ये दोनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे। भाई इन दोनों के एंगल्स का डिफरेंस 90 डिग्री है, मतलब दोनों 90 डिग्री के एंगल पर है, मतलब ये दोनों कॉन्जुगेट डायमीटर्स एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं। ऐसा नहीं है।
कॉन्जुगेट डायमीटर्स एक दूसरे के साथ में 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे, उसकी सिर्फ एक ही कंडीशन है, मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस। अदरवाइज आप कोई भी दो कॉन्जुगेट डायमीटर्स लोगे कभी भी वो दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर नहीं आएंगे, क्योंकि अवश्यम भावी बच्चों उनमें रिलेशन है minus B square upon A square. और अगर कोई दो कॉन्जुगेट डायमीटर्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो एम वन एम टू की वैल्यू माइनस वन होगी, ना कि minus B square upon A square. और अगर वो माइनस वन आ रही है तो उसका मतलब ये है कि एम वन एम टू बराबर minus B square upon A square, और अगर वो परपेंडिकुलर है तो ये वैल्यू इसके बराबर होगी, सो दैट बी स्क्वायर की वैल्यू ए स्क्वायर होगी, और बी स्क्वायर की वैल्यू अगर ए स्क्वायर हो गई बच्चों तो फिर वो सर्कल हो जाएगा, वो ellipse नहीं रहेगा। बच्चों ellipse की इक्वेशन में x square over A square, ये यदि यहाँ पे मैं बी स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर पुट कर दूँ तो बच्चों x square plus y square equal to A square हो जाएगा। सो ऑफकोर्स सर्कल के केस में यदि मैं कॉन्जुगेट Diameter की बात करूँ तो वो तो हमेशा परपेंडिकुलर हुआ करेंगे। बच्चों ये आपके पास में एक सर्कल है, ये एक वृत्त है, और इस सर्कल में आप जितने भी कॉर्ड्स ड्रॉ करेंगे उनके, उनके mid point को ज्वाइन करेंगे, आपको ऑफकोर्स Diameter मिलेगा। सर्कल के केस में तो आप बचपन से जानते हो कि Diameter सर्कल के सेंटर से पास होता है, लेकिन वहां एक और बात भी होगी कि वो हमेशा परपेंडिकुलर ही आएंगे, कंफर्म है, क्योंकि वहां यही रिलेशन मिलता है आपको, भाई वहां बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर हो जाता है, इसलिए अवश्यंभावी रूप से बच्चों यही मिलेगा आपको। तो सर्कल के केस में कॉन्जुगेट डायमीटर्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर ही होंगे। जैसे मैं फिर यहाँ पर ड्रॉ, ड्रॉ करूंगा बच्चों, ये एक सर्कल, अब इसके कॉरेस्पॉन्डिंग इसके इसका कॉन्जुगेट Diameter ऐसा होगा और वो इसके साथ में कितना एंगल बनाएगा, 90 डिग्री। कोई भी बच्चों ये लिया मैंने, मान लीजिए Diameter, ऐसा एक Diameter, तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग या इसका कॉन्जुगेट Diameter इसके साथ में 90 डिग्री का एंगल ही बनाएगा, कंफर्म है। लेकिन जहां तक ellipse की बात है बच्चों, यहाँ 90 डिग्री का एंगल नहीं होगा। आप यहाँ पर ये ध्यान दे लीजिए बच्चों, क्योंकि भाई ये होता है कि जब हमने बोला कि साहब कॉन्जुगेट डायमीटर्स की एक्सट्रीमिटीज के एक्सेंट्रिक एंगल्स का डिफरेंस पाई बाय टू होता है, जब मैं ये बोलता हूँ तो कई समझदार लोग यही इसका निष्कर्ष निकालते हैं कि इन दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री है। थीटा डज नॉट रिफ्लेक्ट कि ये एंगल कितना है। थीटा बच्चों मैं आपको याद दिला दूं, थीटा ये वाला एंगल नहीं होता कि जैसे ही मैंने बोला कि साहब ellipse पर इस पॉइंट का एक्सेंट्रिक एंगल थीटा है तो कुछ लोग बोले साहब ये वाला एंगल थीटा है, ना, ये वाला एंगल नहीं है। आप ध्यान कीजिए यहाँ पर थीटा का मतलब क्या होता है, मैं याद दिला दूं बच्चों, ये ellipse है और यहाँ जब हम थीटा बोलते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि इसका जो ऑक्सिलरी सर्कल बन रहा है, इसका जो सर ये सर्कल बन रहा है, ये सर्कल यहाँ जितना एंगल बनाएगा उसे थीटा बोलते हैं। फिर यहाँ से आप यहाँ पर एक एल्टीट्यूड ड्रॉप करते हो, परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो, आप इसके कोऑर्डिनेट्स को बोलते हो A cos theta, A sine theta, और यहाँ पर आ जाते हैं A cos theta B sine theta. So theta is not the angle made at the ellipse, theta is the angle made at the auxiliary circle. तो ऑक्सिलरी सर्कल मतलब अगर सर्कल होता तो वो फंडा लग जाता कि हाँ वो इन दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री आएगा। फर्ज कीजिए ये आपके पास में सर्कल है और इसमें एक आपने Diameter ये लिया और तो इसका कॉरेस्पॉन्डिंग Diameter कंफर्म ऐसा होगा जिसके म्यूचुअली परपेंडिकुलर होगा, ऑब्वियसली वो भी सेंटर से पास होगा, वहां बिल्कुल परपेंडिकुलर ही होंगे, कुछ भी कर लीजिए बच्चों कॉन्जुगेट Diameter. पर यहाँ पर तो केवल एक ही स्थिति ऐसी आती है जब वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं और वो होती है मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस, और वहां ये रिलेशन एस्टेब्लिश यह एप्लीकेबल नहीं होता, अदरवाइज बाकी सब केस में तो होगा बच्चों। बकायदा हमने प्रूव किया इररिलेवेंट एम वन की वैल्यू क्या, एम टू की वैल्यू क्या है। हम तो ये जानते हैं कि अगर ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट Diameter हैं तो उनमें रिलेशन ये होगा, क्योंकि इसके कॉरस्पॉन्डिंग Diameter ये होगा। आप बोलते हो ये है, प्रश्न बनाने वाला बोलता है ये, कंपेयर किया। ऐसे ही आप इसके कॉरस्पॉन्डिंग Diameter बोलोगे ये, प्रश्न बनाने वाला बोलता है इसके कॉरस्पॉन्डिंग ये, दोनों को कंपेयर किया, आपको रिलेशन वही मिलता है। भाड़ में जाए एम वन एम टू की इंडिविजुअल वैल्यूज क्या है। और चलिए साहब, सो यहाँ इन दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री है, मैं ऐसा कतई नहीं बोल रहा, मैं ऐसा बोल रहा हूँ बच्चों की जो कॉन्जुगेट डायमीटर्स है उन दोनों की एक्सट्रीमिटीज के जो एक्सेंट्रिक एंगल है उन दोनों का difference theta sorry pi by two होगा। बच्चों इसके कोऑर्डिनेट्स ऐसे, तो इसके कोऑर्डिनेट्स कुछ ऐसे आएंगे, जबकि थीटा डैश की वैल्यू क्या बच्चों, ये ऑब्वियसली अगर इसको थीटा डैश मानते हैं तो ये आ, जो है बच्चों ये हो जाएगा minus a cos theta dash और minus b sine theta dash. क्यों? क्योंकि इन दोनों का mid point ये है भाई, जैसे अभी मैंने बोला था इन दोनों का mid point ये। और अगर आपको ये समझ में नहीं आया, आप सोच रहे हो सर ये क्या गारंटी है कि इन दोनों का mid point ये है, अगर कुछ ऐसा आपके दिमाग में आ रहा हो, अगर आपके दिमाग में ऐसा आ रहा हो कि P और P डैश का mid point सेंटर ही होगा, ऐसे कैसे कह सकते हो? तो ऐसा ऐसे कह सकता हूं कि भैया इन दोनों का mid point Diameter होगा और Diameter सेंटर से पास होगा। सोचो जरा, अब समझ में आ गया होगा भाई। कॉर्ड के mid point के लोकस को ही तो कहते हो Diameter, और सर्कल और ellipse के केस में बच्चों Diameter सेंटर से पास होता है। तो अगर मैं बोलूं कि साहब इसके कोऑर्डिनेट्स, इसका मैंने एक्सेंट्रिक एंगल थीटा माना तो उसके कोऑर्डिनेट्स ऑटोमेटिकली ये हो गए, ठीक साहब। अब आपको इस Diameter इस की दूसरे एंड के कोऑर्डिनेट्स निकालने थे, आपने एक्स वन वाई वन मान लिए और आपने बोला कि इन दोनों का mid point ये है, तो क्यों है? क्योंकि आपको पता है इन इस कॉर्ड का के mid point से जो पास होगी लाइन वो Diameter होगी, Diameter इसके mid point से पास होगा और वो सेंटर से पास होता है, तो ऑब्वियस सी बात है बच्चों इन दोनों का mid point सेंटर हो गया। ठीक इसी प्रकार से मैं ऐसा कैसे बोल सकता हूं कि इन दोनों का mid point ये होगा? बच्चों मैंने उसे एक मिनट के लिए एक्स वन वाई वन मान लिया, एक्स टू वाई टू मान लिया, तो अब इन दोनों का जो mid point होगा Diameter उसी से पास होगा और Diameter सेंटर से पास होता है, मतलब यूं कह सकता हूं कि सेंटर ही उसका mid point है। तो ये आपके पास में आ गया बच्चों। तो चलिए Diameter की एक्सट्रीमिटीज जो हैं उसके जो दोनों सिरे हैं, कॉन्जुगेट Diameter की जो एक्सट्रीमिटीज हैं बच्चों, उनके एक्सेंट्रिक एंगल का डिफरेंस जो है साहब वो पाई बाय टू होता है। हाँ साहब चलिए अब हम थोड़ा सा आगे बढ़े और भी, और इसी में और कुछ काम की बात बताता हूँ बच्चों। ये देखिए, ये आपके पास में ellipse है, इसमें मैं थोड़ा सा बड़ा करके बना देता हूं बच्चों। ellipse है, ये लीजिए, ये रहा ellipse रहा बच्चों, और ये इसके कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, ये इसके कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं। एक है आपके पास में P और एक P डैश और एक Q और एक Q डैश। भाई जो आपके पास में कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, जो आपके पास में कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, उनकी एक्सट्रीमिटीज को आपने P और P डैश नाम दे दिया, Q और Q डैश नाम दे दिया, दे दिया। अब इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आए, इसके कोऑर्डिनेट्स आए बच्चों A cos theta B sine theta, और इसके क्या आएंगे, ये थीटा डैश, जबकि थीटा डैश की value theta plus pi by two, तो cos theta plus pi by two जरा रखकर देखिए, cos theta plus pi by two अगर आप रखेंगे तो आपको क्या मिलेंगे बच्चों, वो मिलेंगे माइनस ए साइन थीटा और बी कॉस थीटा। होप आपको ये बात समझ में आई है बच्चों। आप थीटा डैश की जगह या तो theta plus pi by two रखोगे या फिर theta minus pi by two, either of these two. यदि आप थीटा डैश की जगह theta plus pi by two रखते हैं या theta minus pi by two, either of these two आप रख के देख लीजिए बच्चों। आपको अगर मैंने theta plus pi by two रखा, theta plus pi by two रखा तो cos theta plus pi by two क्या होगा, माइनस साइन थीटा, वही है। और फिर theta plus pi by two यहाँ पर भी रखा तो आपको ये मिलेगा। और फिर इसके कोऑर्डिनेट्स क्या, इसके कोऑर्डिनेट्स मिलेंगे बच्चों minus A cos theta minus B sine theta. और रही बात बच्चों क्यू डैश की, तो क्यू डैश के कोऑर्डिनेट्स चूंकि इन ये कहाँ से पास होंगे, सेंटर से, जीरो जीरो से, तो इसके कोऑर्डिनेट्स निकालिए बच्चों, ए साइन थीटा आएगा और माइनस बी कॉस थीटा आएगा। क्यों आएगा, स्वाभाविक बात है भैया, इन दोनों का मिड पॉइंट ये होना चाहिए था, तो इसका अपोजिट कर दिया, इसका अपोजिट कर दिया, लाइकवाइज इसका अपोजिट कर दिया और इसका अपोजिट कर दिया, तो माइनस वाला प्लस हो गया, प्लस वाला माइनस, यहाँ तो प्लस से माइनस, प्लस से भी माइनस हो गया। तो इस तरीके से आपके पास में जो है आ गए भाई। Theta plus pi by two रखोगे इसमें, अगर theta plus pi by two रखोगे तो ये आ जाएगा, और theta minus pi by two रखोगे तो वो ये आएगा। आप इसमें थीटा डैश की जगह theta plus pi by two रखकर देखो तो आपको क्यू के कोऑर्डिनेट्स मिलेंगे, और इसमें थीटा की जगह theta minus pi by two dash theta minus pi by two रख दीजिए तो आपको ये मिलेगा। ऑब्वियसली जैसे क्यू इस डायमीटर का कॉरेस्पॉन्ड कंजुगेट डायमीटर की एक्सट्रीमिटी है, वैसे क्यू डैश भी तो है भाई। जैसे क्यू इस डायमीटर के कॉन्जुगेट डायमीटर की एक एक्सट्रीमिटी, वैसे ही क्यू डैश भी है। तो एक अगर theta plus pi by two से आता है तो दूसरा theta minus pi by two से आएगा।
अब मैं जो है थोड़ा सा आगे बढ़ता हूं और कुछ और काम की बात करता हूं। करें साहब, करते हैं भाई। हमें यहाँ पर आ, जो है एक काम करते हैं बच्चों, ये C और P के बीच की डिस्टेंस मैं निकालता हूँ। C और P के बीच की डिस्टेंस, और ना केवल डिस्टेंस बच्चों बल्कि उनकी डिस्टेंस का स्क्वायर। तो कैसे निकलेगा बच्चों, आपको स्क्वायर करना है तो A cos theta minus zero का square plus B sine theta minus zero का स्क्वायर। बच्चों under the root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर सॉल्व करोगे तो आपको आ, क्या मिलेगा, आपको मिलेगा बच्चों A square cos square theta plus B square sine square theta मिल गया। ये आपको सी पी स्क्वायर मिल गया। और इसी तरह से यदि आप सी क्यू स्क्वायर निकालें तो सी क्यू स्क्वायर क्या होगा, इन दोनों के बीच के डिस्टेंस फार्मूला लगाएंगे और फिर उसका स्क्वायर भी कर देंगे, minus A sine theta minus zero का square plus B cos theta minus zero का square, x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ये क्या आ जाएगा, A square sine square theta plus B square cos square theta, ये सी क्यू का स्क्वायर। तो ये सी पी स्क्वायर आ गया और ये सी क्यू स्क्वायर आ गया, आ गया बच्चों। अब सी पी स्क्वायर और सी क्यू स्क्वायर आ गया बच्चों, ये तो आपके पास में सी पी स्क्वायर और सी क्यू स्क्वायर की वैल्यू है। अब एक काम करते हैं बच्चों, ये सी पी स्क्वायर और सी क्यू स्क्वायर का हम लोग सम निकालते हैं। हम लोग क्या निकालते हैं बच्चों, इनका सम, इन दोनों का एडिशन हम लोग करते हैं। तो इन दोनों का एडिशन यदि मैं करता हूं C P square plus C Q square, तो इन दोनों का सम करें। और सम करने में मैं एक काम करता हूं, चलिए मैं एक एक स्टेप लिख ही देता हूं, बेहतर होगा साहब। ये लीजिए सी पी स्क्वायर की वैल्यू तो ये थी बच्चों, ये सी पी स्क्वायर की वैल्यू थी, और सी क्यू स्क्वायर की वैल्यू क्या, सी क्यू स्क्वायर की value A square sine square theta plus B square cos square theta. भाई आपने इसका सम किया, सी पी स्क्वायर की value A square cos square theta plus B square sine square theta, square होगा यहाँ पर भैया, और यहाँ पर सी क्यू स्क्वायर की वैल्यू ये होगी, ये कर लिया। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, दोनों आ, में से ए स्क्वायर को कॉमन निकाल दीजिए। ए स्क्वायर को कॉमन निकाल देंगे तो साहब cos square theta plus sine square theta, भाई ये स्क्वायर है, ये भी ए स्क्वायर वाला है, कॉमन निकाल दिया। इसी तरह से बी स्क्वायर वाले में से मैंने बी स्क्वायर कॉमन निकाल दिया बच्चों, तो एक जगह बचेगा साइन स्क्वायर थीटा और एक जगह बचेगा बच्चों कॉस स्क्वायर थीटा, और ये ए स्क्वायर और cos square theta plus sine square theta आपने बचपन में सुना होगा बच्चों, वन होता था, होता था, आज भी वही होता है। ये cos square theta plus sine square theta की वैल्यू वन, बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर बच्चों sine square theta plus cos square theta उसकी वैल्यू भी one. So what you see here, you see C P square plus C Q square.
बच्चों ये cos square theta plus sin square theta की वैल्यू वन और यहाँ sin square theta plus cos square theta की वैल्यू भी one. Finally what you see, you see here that CP square plus CQ square is equals to A square plus B square. ये आपके पास में आ गया। CP square plus CQ square की वैल्यू बच्चों क्या आ गई आपके पास में, A square plus B square. इसका तात्पर्य, अर्थ, अभिप्राय, मीनिंग मतलब क्या होगा बच्चों? इसका मतलब ये होगा कि जो कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, जो कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं, आपने उनके सेमी पार्ट लिए, आधे आधे पार्ट लिए। बच्चों एज सच पूरा अगर Diameter देखा जाए तो वो पीपी डैश है, पूरा Diameter देखा जाए तो बच्चों वो क्यू क्यू डैश है, लेकिन आपने पूरा Diameter ना लेते हुए केवल उसका आधा पार्ट लिया सीपी डैश या सीपी लिया। इसी तरह से आपने पूरा Diameter क्यू क्यू डैश ना लेते हुए केवल उसका आधा पार्ट लिया। भाई सी आप देख चुके हो ना, C is the mid point of Q and Q dash. So मेरे कहने का मतलब क्या है कि sum of squares of, sum of squares of semi conjugate diameters, semi conjugate diameters is equal to a square plus b square, that is sum of squares of semi major axis and minor axis. एक बात तो यह है बच्चों, और दूसरी बात यह कि a square plus b square of course एक कांस्टेंट क्वांटिटी है। सो इसे हम कैसे लिख सकते हैं? इसे हम ऐसे लिख सकते हैं कि sum of, sum of squares of semi conjugate diameters in an ellipse is equals to a constant quantity which is equals to semi major axis of the, which is equals to sum of squares of semi major axis and minor axis in the ellipse. Hope आपको ये बात खोपड़ी में आई है, नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों। सीपी स्क्वायर देखिए, ऑब्वियसली, uh, ellipse पर इनफाइनाइट पॉइंट्स होंगे और उन इनफाइनाइट पॉइंट्स से डायमीटर्स पास होंगे ही होंगे। हर पॉइंट से एक Diameter पास होगा। भाई Diameter क्या होगा, उस पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन कर दो, वो आपके पास में Diameter हो गया। सर्कल के केस में तो आपको Diameter निकालना क्या करोगे, सर्कल के सरकमफेरेंस पे कोई पॉइंट लोगे, सेंटर से ज्वाइन कर दोगे, जो लाइन आपके पास में आएगी वो Diameter उसका व्यास होगी। यहाँ भी वैसे ही है, हर पॉइंट से एक Diameter पास होगा तो ऑब्वियसली, और हर Diameter की लेंथ अलग होगी, इसकी लेंथ अलग होगी, इसकी लेंथ अलग होगी, इसकी लेंथ अलग होगी। ऑब्वियसली मेजर एक्सिस वाला जो Diameter होगा वो सबसे लार्जेस्ट होगा, माइनर एक्सिस वाला जो Diameter होगा वो सबसे स्मॉलेस्ट होगा। नेचुरल सी बात है बच्चों। लेकिन एक बात कंफर्म है कि कोई भी दो कॉरस्पॉन्डिंग डायमीटर्स आप लेते हो, कोई भी दो, मैं बार बार कॉरस्पॉन्डिंग बोलता हूँ, आप कॉन्जुगेट समझ लीजिएगा बच्चों से, कोई भी दो कॉन्जुगेट डायमीटर्स आप लेते हो और उनके सेमी पार्ट लेते हो और उनका स्क्वायर करते हो, उसका सम करते हो बच्चों, आपको वो मिलेगा A square plus B square which is equals to sum of semi major, sum of squares of semi major axis and semi minor axis. And of course I repeat, हो स-, ये लेंथ कभी ज़्यादा होगी कभी कम होगी, ये लेंथ कभी ज़्यादा होगी कभी कम होगी, ये लेंथ कभी ज़्यादा होगी कभी कम होगी। लेकिन एक बात कंफर्म बच्चों, ये लेंथ कुछ भी हो, ये लेंथ कुछ भी हो, one thing is certainly sure कि अगर ये दोनों एक दूसरे के कॉरेस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट डायमीटर्स हैं तो उन दोनों की सेम लेंथ का स्क्वायर का सम ये होगा। और अगर पूरा पूरा Diameter लें तो आप ये भी प्रूव कर सकते हैं कि पीपी डैश का स्क्वायर प्लस, आप इस इजीली आप दोनों साइड और कुछ मत कीजिए, सिर्फ और सिर्फ फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये जो एक्सप्रेशन आपके पास में है, आप इन दोनों में फोर का मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको बच्चों कुछ ऐसा मिल जाएगा। सो यू कैन से, ये आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो साहब कि sum of squares of conjugate diameters is a constant quantity which is equal to sum of squares of major axis and minor axis. Note down कर लीजिएगा। मैं आगे बढ़ता हूं और मैं आगे बढ़ता हूं साहब, और कुछ और भी काम की बातें हम यहाँ पर देखते हैं, समझते हैं, जानने का प्रयास करते हैं। चलिए साहब, ये तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ चुका है। अब मैं यदि आ, आ, ये जो मैं एक्सट्रीमिटीज आई थी कॉन्जुगेट Diameter की, अगर मैं इन पर टेंजेंट्स ड्रॉ करता हूं बच्चों, यदि मैं इन पर टेंजेंट ड्रॉ करता हूं तो टेंजेंट ड्रॉ करने से मुझे क्या मिलेगा, जरा मैं इस बारे में भी बात करता हूं। ये देखिए बच्चों, ये मैंने टेंजेंट ड्रॉ करी पॉइंट पी पर, ऐसे ही मैंने टेंजेंट ड्रॉ करी पॉइंट क्यू पर, ऐसे ही टेंजेंट ड्रॉ करी बच्चों मैंने पी डैश पर, और ऐसे ही मैंने टेंजेंट ड्रॉ करी बच्चों क्यू डैश पर। मैंने इन चारों पर टेंजेंट ड्रॉ करी और इन टेंजेंट जब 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 ड्रॉ करी तो टेंजेंट की इक्वेशन क्या होंगी, जरा उस बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आप देखिए बच्चों, टेंजेंट एट पी, पी पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, x x one over a square plus y y one over b square is equal to one. This is tangent at P. भाई किसी पॉइंट पर आप टेंजेंट की इक्वेशन निकालते हैं, बशर्ते वो पॉइंट ellipse पर ही लाया कर रहा हो। सुभान अल्लाह, t equals to zero, x की जगह पर एक्स स्क्वायर की जगह पर x x one, y square की जगह पर y y one. So this is tangent at point P. बच्चों ये पॉइंट पी पर टेंजेंट की इक्वेशन आई आई। अब आप ऐसे ही यदि टेंजेंट निकालते हैं बच्चों, टेंजेंट एट क्यू, तो आप क्यू पर टेंजेंट निकालिए, क्यू पर टेंजेंट निकालेंगे तो एक्स एक्स वन, तो यहां पर आ जाएगी minus x sine theta over a plus y cos theta over b is equal to one. This is tangent at Q. भाई आपने पी पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन ये आ गई, और आपने क्यू पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन ये आ गई। भाई पी पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन क्या है, पी डैश पर क्यू पर लिखी वो क्या है। और ऐसे ही बच्चों यदि आप टेंजेंट एट पी डैश लिखा ले, आप टी डैश पर पी डैश पर टेंजेंट निकालें तो रखिए, और उससे आपके पास में आएगी माइनस एक्स कॉस थीटा, ये x cos theta over a. आराम से निकाल कर देखिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, बहुत इत्मीनान से कीजिएगा और आपको मिलेगी इक्वेशन नंबर थ्री, ये मिलेगी बच्चों। ऐसे ही यदि आपने टेंजेंट एट क्यू डैश निकाली तो क्यू डैश पर टेंजेंट यदि आप निकालेंगे तो वो आपको मिलेगी क्या, x sine theta over A minus y cos theta over B is equals to one. Equation number four. भाई आपने पॉइंट पी पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन ये आई। पॉइंट क्यू पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन ये आई। आपने पी डैश पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन ये आई, और आपने पॉइंट क्यू डैश पर टेंजेंट लिखी, उसकी इक्वेशन क्या आई। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। भाई ये जो कॉन्जुगेट डायमीटर्स थे, इनकी जो एक्सट्रीमिटीज थी, इन पर आपने टेंजेंट ड्रॉ करी, पी पर, क्यू पर, पी डैश पर, क्यू डैश पर। इत्मीनान से इन चारों इक्वेशंस को आप देखो, इन चारों इक्वेशंस को यदि आप देखोगे बच्चों, तो मैं इसको चौथी इक्वेशन को ऐसा भी लिख सकता हूं बच्चों, चौथी इक्वेशन को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं। भाई आपने ये रखा, ये रखा और फिर बाद में माइनस का मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये इक्वेशन मिल जाएगी। आप चेक कर लो आराम से। भाई एक्स स्क्वायर की जगह x x one, Y square की जगह वाई वाई वन, और पूरी इक्वेशन में माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, आपको ये मिलेगा। अब जरा आप ध्यान दीजिए बच्चों, पी पर टेंजेंट, पी पर टेंजेंट आपने लिखी वो ये आई, और पी डैश पर टेंजेंट आपने लिखी ये आई। अब इन दोनों इक्वेशन को जरा आंखें गड़ा कर देखिए, इन दोनों इक्वेशन को जब आप आंखें गड़ा कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। पी पर टेंजेंट और पी डैश पर टेंजेंट, ये दोनों एक दूसरे के बच्चों पैरेलल आ रही है। ठीक इसी तरह से यदि आपने क्यू पर टेंजेंट और क्यू डैश पर टेंजेंट देखे तो ये दोनों भी एक दूसरे के पैरेलल हैं। दो पैरेलल लाइन की ग्रेडियंट सेम होती है, केवल कांस्टेंट में चेंज आता है। तो जो इक्वेशन जैसी है वैसी की वैसी है, इधर कांस्टेंट वन था उधर माइनस वन है। लाइकवाइज बच्चों ये दोनों भी एक दूसरे के पैरेलल, इधर कांस्टेंट वन उधर माइनस वन है। सो जो दो पैरेलल लाइंस होती हैं बच्चों उनके स्लोप्स सेम होते हैं। सो आपने क्या पाया कि पी और पी डैश पर जो टेंजेंट आई वो एक दूसरे के पैरेलल आई, और क्यू और क्यू डैश पर जो टेंजेंट आई बच्चों वो भी एक दूसरे के पैरेलल आई। मतलब अगर मैं, अगर मैं आ, किसके बारे में बात करता हूँ, आ, बात करता हूँ साहब मैं कंजुगेट डायमीटर्स के बारे में। So if tangents are drawn, if tangents are drawn at the extremities of the conjugate diameters, then they are they then then those tangents make a parallelogram. वो जो टेंजेंट्स होंगी बच्चों वो एक पैरेललोग्राम बनाएंगी, एक समानांतर चतुर्भुज बनाएंगी। भाई अगर ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल, तो ऑब्वियसली बच्चों ये एक क्या बनाएंगे, पैरेललोग्राम। तो ये आप नोट डाउन कर सकते हो कि tangents are drawn at the extremities of the conjugate diameters they make a parallelogram. बच्चों को समानांतर चतुर्भुज बनाती हैं, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और अब मैं अगर उस जो पैरेललोग्राम बना है यदि मैं उसके एरिया के बारे में बात करना चाहूँ, उसके क्षेत्रफल के बारे में बात करना चाहूँ कि उसका एरिया कितना होगा, तो वो भी हम कर सकते हैं, कोई बड़ा काम नहीं होगा बच्चों। एक काम करते हैं, हम इससे नाम दे देते हैं ए, इससे नाम दे देते हैं बी, इससे नाम सी देंगे तो दिक्कत होगी क्योंकि सी तो यहाँ पर ऑलरेडी है, तो उसे ए बी नाम दे दिया और इससे मैंने आर एस नाम दे दिया। ये लीजिए, मैं क्या करना चाहता हूं बच्चों, इसका मैं एरिया फाइंड आउट करना चाहता हूं, इसका मैं एरिया फाइंड आउट करना चाहता हूं। अब सिमेट्री से बच्चों मैं प्रूव कर सकता हूं, कह सकता हूं कि जो एरिया इसका होगा वही एरिया इसका होगा, वही एरिया इसका होगा, वही एरिया इसका होगा। फोर टाइम्स कह सकता हूं पूरे पैरेललोग्राम का एरिया जो होगा वो किसी भी, क्योंकि ये जो चार पार्ट्स बन रहे हैं बच्चों ये भी पैरेलल बन रहे हैं। आप एक और बात भी कह सकते हैं बच्चों, मैं आपको लगे हाथों बताऊं, पहली बात तो ये पैरेललोग्राम होगा, ये होगा, हो गया। और आ, दूसरी बात यहाँ पर, चलिए ये ऊपर वाला तो आपने नोट डाउन कर ही लिया होगा बच्चों। दूसरी बात यहाँ पर ये है कि यहाँ जो आ, ये जो टेंजेंट आई है, आप एक और बात यहाँ पे कह सकते हैं कि जैसे क्यू पर जो टेंजेंट आई, क्यू पर जो टेंजेंट आई बच्चों वो इस Diameter के पैरेलल आ रही है। कैसे कह सकता हूँ, आप देखो ये जो Diameter है इसकी ग्रेडियंट क्या आएगी, इसकी ग्रेडियंट आप पहले निकाल चुके हो, थोड़ी देर पहले आपने निकाली थी बच्चों, b upon a tan theta by y two minus y one upon x two minus x one है। और यदि ये जो क्यू पर जो टेंजेंट आई थी ये रही, इसकी ग्रेडियंट जरा निकाल कर देखिए, इसकी ग्रेडियंट भी माशाअल्लाह वही आ रही है b upon a tan theta. भाई इसकी ग्रेडियंट आप निकाल कर देखिए b upon a tan theta आ रही है, आ रही है। मतलब आप यूं भी कह सकते हैं कि साहब चलिए साहब टेंजेंट्स कब जब मैंने एक्सट्रीमिटीज पर जब मैंने टेंजेंट्स को ड्रॉ किया, ड्रॉ किया तो वो पैरेललोग्राम बना रही है, और वो जो टेंजेंट आ रही है भाई जैसे यहाँ पर क्यू पर जो टेंजेंट आएगी वो इसके पैरेलल आएगी, क्योंकि इसकी जो ग्रेडियंट है वही ग्रेडियंट इसकी, ऑब्वियसली जो ग्रेडियंट इसकी वो इसकी है, वो तो आपको पता ही है, क्योंकि आप देख चुके हो क्यू और क्यू डैश पर जो टेंजेंट है वो एक दूसरे के पैरेलल है। सो ये तो आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन एक और बात है कि यहाँ पर जो टेंजेंट इसके आ, वो इसके पैरेलल आएगी बच्चों, आएगी। और सिमेट्री से आप ये कह सकते हो कि ये जो पैरेललोग्राम है यहाँ पर इन चार पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है। तो आप इसका एरिया निकालना चाहते हैं, चलिए एरिया निकालते हैं। हम एक काम करते हैं, मैं पूरे के पूरे पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड आउट करने की बजाय मैं इसका जो वन फोर्थ पार्ट है मैं उसका एरिया निकालता हूँ। उसका एक एंड सी है, दूसरा एंड क्यू है, तीसरा एंड ए है और चौथा एंड बी है और पी है, सॉरी। अब आप एक काम कीजिए, आपको एरिया निकालना है तो एरिया निकालने के लिए आप सी से बच्चों इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए, आप सी से इस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए। कर दिया परपेंडिकुलर ड्रॉप। भाई आपने सी जिसके कोऑर्डिनेट्स जीरो जीरो हैं, आप उससे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कीजिए। अब ये भी एक पैरेललोग्राम बन रहा है भाई, जैसे इसके पैरेलल ये है वैसे इसके पैरेलल ये है, तो ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं और ये दोनों भी एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो ये पैरेललोग्राम बन गया। तो आपको पैरेललोग्राम के एरिया निकालना, तो पैरेललोग्राम का एरिया कैसे निकालते हो बच्चों? आपने क्या करा, एक साइड की लेंथ ले ली, भाई आपको इसका एरिया निकालने को बोला मैंने, समझिएगा, area of Q A P C, area Q A P C जो होगा बच्चों वो किसके बराबर होगा, that would be equals to बच्चों ये वाली जो साइड है ए क्यू, ये वाली जो साइड है ए क्यू इंटू ये जो परपेंडिकुलर आया, सपोज कीजिए यहाँ से परपेंडिकुलर इसको जाके कहाँ पे मिला, एम पर। तो बच्चों किसी पैरेललोग्राम का एरिया, भाई जैसे ट्रायंगल का एरिया कितना होता है, half into perpendicular into base, वैसे ही पैरेललोग्राम का एरिया क्या होता है, ट्रायंगल का area half perpendicular into base, parallelogram का एरिया क्या होता है, परपेंडिकुलर इंटू बेस, सिंपल। जैसे बेस को अगर मैंने ये मान लिया, परपेंडिकुलर को मैंने ये मान लिया, ये बेस है, ये बेस है और ये परपेंडिकुलर है, तो इसका एरिया क्या होगा, A Q into C M, A Q into C M ये आएगा। और ए क्यू के बारे में अगर बात करूं तो ए क्यू जो है बच्चों, चूंकि ये पैरेललोग्राम है इसलिए ए क्यू की वैल्यू को अगर मैं सी पी भी लिखूं तो मैं नहीं समझता कि मैं कोई गलती कर रहा हूं। भाई पैरेललोग्राम में आमने सामने की साइड से एक दूसरे के पैरेलल होती हैं और इक्वल लेंथ की भी होती हैं। सो ये दोनों बच्चों ना केवल एक दूसरे के पैरेलल हैं बल्कि साथ साथ इन दोनों की लंबाइयां भी बिल्कुल सेम है। तो ये होगा बच्चों, जो लेंथ सीपी की होगी, सॉरी ए क्यू की होगी, वही बच्चों सीपी की भी होगी। तो ए क्यू की जगह मैं सीपी रख सकता हूं। और ए एम कहां से कर दिया भैया मैंने, इसको क्या लिखूंगा मैं, सी एम, सॉरी कुछ लोग कंफ्यूज हो गए होंगे कि ए क्यू बराबर सीपी है पर सी एम बराबर ए एम कहां से आ गया सर, तो वो मैंने गलत किया था तो आ भी नहीं सकता था बच्चों। मैं फिर बोल रहा हूं, पैरेललोग्राम का एरिया बच्चों आपने कोई भी एक साइड और उस पर अपोजिट साइड से आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, तो परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, आ गया साहब A Q into C M, लेकिन बाई चांस ए क्यू की वैल्यू सी पी के बराबर है, ठीक है साहब। और रही बात सी पी की, सी एम की, तो सी एम कैसे निकलेगा बच्चों, सी एम, सी एम कैसे निकलेगा, सी से आप इस साइड पर परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे तो पहले सी एम निकालो, निकालें, चलो हो जाओ शुरू भैया। सी एम की वैल्यू, सी सेंटर है, किसी पॉइंट से किसी लाइन की कैसे डिस्टेंस निकलती है भाई, आप एक्स की जगह पर जीरो रख देंगे, वाई की जगह पर जीरो रख देंगे, माइनस वन, और अपॉन में क्या, अपॉन में साहब एक्स का कोफिशिएंट जो कि ये है और वाई का कोफिशिएंट जो कि ये है, ये आएगा, और ये मॉडुलस हो गया बच्चों। बच्चों सीएम की वैल्यू क्या होगी, सीएम की वैल्यू होगी x की जगह पर जीरो रख दिया, y की जगह पर जीरो रख दिया, इसकी जगह जीरो, इसकी जगह जीरो, और आपको क्या मिलेगा भाई, किसी पॉइंट से, किसी पॉइंट से किसी लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये जो ए क्यू है, what is this, A Q जो है that is nothing but the tangent at Q, तो ए क्यू की इक्वेशन ये है, A Q is nothing but tangent at Q, A Q is nothing but tangent at Q, और टेंजेंट एट क्यू की इक्वेशन ये है, है ये क्यू पर टेंजेंट की इक्वेशन है। अब इस लाइन की अगर मैं सेंटर से डिस्टेंस निकालूं, ओरिजिन से डिस्टेंस निकालूं, तो किसी पॉइंट से किसी लाइन की कैसे डिस्टेंस निकलती है, एक्स की जगह पर जीरो, वाई की जगह पर जीरो रख दिया, रख दिया, बहुत अच्छी बात है। और फिर आपने क्या करा, आ, आ, एक्स का कोफिशिएंट का स्क्वायर वाई के कोफिशिएंट का स्क्वायर डिवाइड कर दिया, ये आ गया आपके पास। सो ये सी एम आ गया। सी एम को और आप सिंप्लीफाई कर लीजिए इत्मीनान से, तो आप पाएंगे, आ, ये बी स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई, स्क्वायर का यहाँ मल्टीप्लाई, ऊपर ले जाएंगे रूट के बाहर आकर वो हो जाएगा ए पी, ए बी मतलब, और अपॉन में क्या, A square cos square theta plus B square sine square theta, ये आ गया आपके पास में बच्चों। ये क्या आ गया, सी एम। चलिए ये सी एम आ गया। अब आप एक काम करिए, ए एम आपके पास में सी एम आ चुका है और आपको एरिया निकालना था, तो एरिया जो आपको फाइंड आउट करना था, कौन सा area, area Q A P C, Q A P C वो क्या होगा, वो होगा बच्चों सी पी, सी पी, क्यों ऐसा था वो ए क्यू था लेकिन वो सी पी के बराबर था इसलिए इंटू सी एम। और सी पी की जहां तक बात है बच्चों, तो सी पी क्या है, सी पी की बात की जाए बच्चों तो सी की पी से ये सी पी जो है वो सी और पॉइंट पी, जबकि पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स क्या है, पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स हैं बच्चों A cos theta B sine theta. तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस फार्मूला लगा दीजिए और वो हो जाएगा A square cos square theta plus B square sine square theta, ये होगा into C M. C M की वैल्यू आप देखिए तो बच्चों वो है A B over under the root of A square cos square theta plus B square sine square theta. A square cos square theta plus B square sine square theta है भाई। सीपी की वैल्यू आपने निकाली तो वो और कुछ नहीं बच्चों, पॉइंट सी यानी कि ओरिजिन और पी यानी ए के बीच की डिस्टेंस, और सीएम का जहां तक सवाल है तो वो आपके पास में बच्चों इन दोनों में आप डिस्टेंस फार्मूला आपने ये करा और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देने से आपको ये क्या मिल जाएगा, ए बी, ये ए बी मिल गया। सो ये एरिया सिर्फ अभी इस वाले क्वाड्रिलेटरल का या इस वाले पैरेललोग्राम का आया। सिमेट्री से बच्चों आप प्रूव कर सकते हो जितना एरिया इसका उतना इसका उतना इसका उतना इसका है। सो अगर इसका एरिया ए बी तो इसका भी एरिया ए बी, इसका भी एरिया ए बी और इसका भी एरिया ए बी। आप चाहें तो इन चारों अलग अलग इंडिविजुअली निकाल के भी देख सकते हैं। तो आपने जो एरिया निकाले बच्चों वो सभी A B A B A B A B. So कुल मिलाकर ये जो पूरा का पूरा पैरेललोग्राम बना बच्चों कौन सा, ए बी आर एस, उसका एरिया आ रहा है बच्चों four times of A B. Four times of A B मतलब वो आ रहा है बच्चों two A into two B, two A into two B. So I can say When tangents are drawn at the extremities of conjugate diameters in an ellipse, then the quadrilateral obtained is a parallelogram. वो आप देख चुके हो क्यों, आपने सामने की जो साइड थी वो पैरेलल थी, और उस पैरेललोग्राम का जो एरिया आ रहा है that is equal to product of major axis and minor axis. वो जो पैरेललोग्राम बना बच्चों वो किसका, किसके एरिया के बराबर है? वो पैरेललोग्राम किसके बराबर आ रहा है? उस पैरेललोग्राम का एरिया किसके बराबर आ रहा है? मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की लेंथ के प्रोडक्ट के बराबर है। इसको मैं एक और तरीके से समझाता हूं, पर पहले इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। उसे मैं एक और तरीके से समझ सकता हूं बच्चों, कैसे, मैं यहाँ पर इसे मिटा दूंगा और समझिएगा। भाई यदि आपके पास में ये ellipse था, ऑब्वियसली मेजर एक्सिस की लेंथ टू ए है, ऑब्वियसली माइनर एक्सिस की लेंथ टू ए, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है वो। अब बच्चों यदि मैं इसमें इसकी जो ये जो एक्सट्रीमिटीज़ है, मेजर एक्सिस की जो एक्सट्रीमिटीज़ है, उन पर अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, उन पर अगर मैं टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ, इस पर टेंजेंट ड्रॉ करिए ऐसे, इस पर माइनर एक्सिस के एक्सट्रीमिटीज़ पर टेंजेंट ड्रॉ करिए, सो ऑब्वियसली बच्चों ये आपको एक रेक्टेंगल मिलेगा। रेक्टेंगल इसलिए मिलेगा क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा और इसकी लेंथ क्या होगी टू ए, और ये लेंथ क्या होगी बच्चों two B. So what you see, what you conclude, what you conclude, you conclude that if tangents are drawn at the extremities of the conjugate diameter in an ellipse, then uh, quadrilateral obtained is a parallelogram whose area is equals to product of length of major axis and minor axis. Either you say in this way or you say whose the area of that parallelogram will be area of the rectangle made by tangents drawn at the extremities of the major axis and minor axis. बच्चों मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की एक्सट्रीमिटीज पर यदि मैंने टेंजेंट्स ड्रॉ करी, मेजर एक्सिस और माइनर एक्सिस की एक्सट्रीमिटीज पर बच्चों यदि मैंने टेंजेंट्स ड्रॉ करी तो वो टेंजेंट्स मिलकर एक रेक्टेंगल बनाएंगे और उस रेक्टेंगल का एरिया उतना ही होगा two into two B. Obviously minor axis और मेजर एक्सिस भी क्या है, कॉन्जुगेट डायमीटर्स ही हैं, तो उनकी एक्सट्रीमिटीज पर टेंजेंट ड्रॉ करोगे तो वो भी एक पैरेललोग्राम ही बनाएंगी, पर बाई चांस वो पैरेललोग्राम एक और स्पेशल केस उसका क्या हो गया बच्चों, वो एक रेक्टेंगल भी हो गया, वो एक रेक्टेंगल भी हो गया बच्चों। और, अ, इस पैरेललोग्राम का एरिया इन एक्सट्रीमिटीज पर जो टेंजेंट्स ड्रॉ की गई हैं, इन एक्सट्रीमिटीज पर जो टेंजेंट्स ड्रॉ की गई हैं, उससे जो रेक्टेंगल बना है उसके एरिया के इक्वल आ रहा है। और इसका और स्पेशल केस मैं आपको बताऊं बच्चों, अगर मैं यही कॉन्जुगेट diameter के बारे में बात करता किसी सर्कल के केस में, बच्चों अगर मैं यही बात करता सर्कल के केस में, तो आपने एक टेंजेंट ऐसी ड्रॉ करी, एक टेंजेंट आपने ऐसी ड्रॉ करी, एक टेंजेंट आपने ऐसी ड्रॉ करी और एक टेंजेंट आपने ऐसी ड्रॉ करी।
करी भाई, आपने ये दो टेंजेंट्स ऐसे ड्रॉ करी, ये दो टेंजेंट्स आपने ऐसे ड्रॉ कर दी, कर दी। सो यहाँ पर भी जो बनेगा बच्चों वो भी एक रेक्टेंगल होगा, और वो रेक्टेंगल का भी एक स्पेशल केस बच्चों एक स्क्वायर होगा। If tangents are drawn at the extremities of a of conjugate diameters in a circle, on a circle, then quadrilateral obtained by those tangents will be a square. वहां पर एक वो स्क्वायर हो जाएगा। भाई एज सच एक पैरेललोग्राम था, अगर आपने यहाँ पर टेंजेंट्स ड्रॉ करी तो वो रेक्टेंगल हो गया। बाई चांस इस पैरेललोग्राम का एरिया इस रेक्टेंगल के एरिया के बराबर होगा, और अगर मैं इस ellipse को दबा दूं यानी कि सर्कल बना दूं, उसका स्पेशल केस कर दूं, तो फिर वो रेक्टेंगल का स्पेशल केस बच्चों स्क्वायर बन जाएगा। होप आपको ये बात समझ में आई है, इसे जरूर से नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों। तो ये भी एक काम की बात है। लगे या तो एक छोटी सी बात आपको और बताऊं। चलिए, आपने पॉइंट पी पर टेंजेंट ड्रॉ करी और पॉइंट क्यू पर टेंजेंट ड्रॉ करी। अब मैं अगर इनके इंटरसेक्शन पॉइंट का लोकस निकालूं, यदि मैं क्या करूं बच्चों, इनके इंटरसेक्शन पॉइंट का यदि मैं लोकस निकालूं, तो इन दोनों के इंटरसेक्शन पॉइंट को निकालने का तरीका है, आप दोनों की इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लो, आपको इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएगा। या फिर दूसरा तरीका आपके पास में एक और भी है, कौन सा, कि आप, आ, आपको अगर मैं याद दिलाऊं, थीटा वन और थीटा टू पर टेंजेंट्स का इंटरसेक्शन पॉइंट आप लोग ऑलरेडी देख चुके हो। क्या आया था याद दिलाऊं बच्चों, अगर आपने किसी पॉइंट थीटा वन पर टेंजेंट ड्रॉ करी और थीटा टू पर टेंजेंट ड्रॉ करी तो क्या आया था, A cos theta one plus theta two upon two upon cosine of theta one minus theta two upon two, ये। और इसी तरह से बच्चों B sine theta one plus theta two upon two plus upon cos theta one minus theta two upon two. तो आपको अगर मैं, मैंने यहाँ पे क्या कहा है कि आपने टेंजेंट्स ड्रॉ करी एक्सट्रीमिटीज पर कॉन्जुगेट डायमीटर्स की और उनके इंटरसेक्शन पॉइंट्स का लोकस निकालना है, उनके इंटरसेक्शन पॉइंट का लोकस निकालना है। तो आप दो तीन, दो तीन तरीकों से काम कर सकते हो। इनका इंटरसेक्शन पॉइंट निकाल लो साइमल्टेनियसली सॉल्व करके, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप इंटरसेक्शन पॉइंट का डायरेक्ट फार्मूला जानते हो, भाई आपको इस पॉइंट थीटा और थीटा डैश या थीटा वन थीटा टू पर टेंजेंट्स का इंटरसेक्शन पॉइंट का लोक, आपको डायरेक्ट पता है, उससे कर लो। या फिर तीसरा तरीका तो मुझे एक सिंपल सा ये दिख रहा है बच्चों कि मैं काम करता हूं, मैं यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन जो हैं इन दोनों का स्क्वायर कर देता हूं, मेरा काम ऐसे ही हो जाएगा। जब आप इन दोनों का स्क्वायर करेंगे, भाई आप इनके इंटरसेक्शन पॉइंट का लोकस बताना चाहते हो, you people want to determine locus of intersection point of tangents drawn at the extremities of the conjugate diameter. So you just go for doing one thing बच्चों कि आप पहले का स्क्वायर करो और दूसरे का स्क्वायर करो और दोनों का सम कर दो। जब सम कर दोगे बच्चों, आराम से करके देखो, आराम से करके देखना, आपको इक्वेशन मिलेगी x square upon A square plus y square upon B square is equal to two.
आप करके देखिए, क्योंकि जब इसका स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे तो cos square theta plus sine square theta आ जाएगा, वन हो जाएगा, यहाँ पर भी वही, और ये एक प्लस वाला इससे माइनस वाले से कैंसिल हो जाएगा। मेरे ख्याल से कर लिया होगा, कोई बड़ा काम नहीं था, इक्वल टू टू आ जाएगा। सो ये क्या पा रहे हो बच्चों, यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी हमारे पास में हम इस तरह से बोल सकते हैं कि if tangents are drawn at the extremities of the conjugate diameters, the intersection point of those tangents is an ellipse. ये एक ellipse की इक्वेशन है बच्चों, देख लीजिए, ये इक्वेशन एक ellipse की है। और इसे और ज़्यादा प्रिसाइजली लिखना चाहूँ तो उस ellipse की मेजर एक्सिस कुछ ऐसे लिखी जा सकती है और उस एक्स, उस ellipse की माइनर एक्सिस जो है बच्चों वो कुछ ऐसे लिख, लिखी जा सकती है। उसकी जो मेजर एक्सिस है, मेजर एक्सिस जो है बच्चों उसे कुछ ऐसा लिखा जा सकता है और माइनर एक्सिस को कुछ इस तरह से लिखा जा सकता है। होप आपको ये बात समझ में आई है। तो ये ellipse ही आया है बच्चों, देखिए ना, यहाँ पर आपके पास में ellipse था, ये इसके कॉन्जुगेट डायमीटर्स थे, आपने एक टेंजेंट यहाँ ड्रॉ करी, एक टेंजेंट यहाँ ड्रॉ करी, ये लीजिए एक टेंजेंट और ये लीजिए एक टेंजेंट, इन दोनों का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा टेंजेंट्स का, ये दोनों क्या है, कॉन्जुगेट डायमीटर की एक्सट्रीमिटीज, तो इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा वो एक ellipse पर ही लाया करेगा। और उस ellipse की विशेषता क्या होगी बच्चों, उस ellipse का की विशेषता ये आ रही है कि उस ellipse का सेंटर वही आ रहा है जो ओरिजिनल ellipse का सेंटर था। भाई ओरिजिनल ellipse का सेंटर क्या था, जीरो जीरो, जो नया ellipse बना उसका सेंटर भी जीरो जीरो आ रहा है। बस ये है कि उसकी मेजर एक्सिस जहाँ ए थी या सेमी मेजर एक्सिस ए थी, इसकी रूट टू है, उसकी सेमी माइनर एक्सिस बी थी, इसकी रूट टू बी है। नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों। एक और काम करते हैं छोटा सा, हम लोग जो है बच्चों हमें कॉन्जुगेट डायमीटर जैसे दे रखे हैं, दे रखे हैं। अब मैं इस, अ, ellipse को मैं ड्रॉ करता हूं, या पहले ये नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं मिटा लूंगा क्योंकि मेरे पास अब जगह की कमी है साहब। देखिए हम यहाँ पर देखिए, ये क्योंकि हम लोग प्रॉब्लम तो ढेर सारी बना सकते हैं, बनती जाएंगी बनती जाएंगी, कुछ ऐसी हो सकती हैं जो प्रॉब्लम्स से हम कुछ कंक्लूजन पर आ पाएँ कि अच्छा ऐसा होता है, और कुछ प्रॉब्लम्स केवल प्रॉब्लम ही रह जाएंगी, मतलब केवल हाँ आपको कुछ सॉल्व करने को दिया आपने कर लिया, दैट्स इनफ। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती है जनरली जो कुछ एक बहुत छोटी सी आंसर लेकर आ जाती हैं, एक ऐसा, ऐसा, ऐसा एक रिजल्ट लेकर आ जाती है जिसकी ज़रूरत हमें बार बार पड़ सकती है। तो वैसे ही मैं कुछ एक और बात आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ बच्चों। यहाँ पर ये ellipse है और ये इसके कॉन्जुगेट डायमीटर्स है, ये कॉन्जुगेट डायमीटर्स है बच्चों। ये लीजिए पॉइंट पी, जिसके कोऑर्डिनेट्स को मैंने A cos theta B sine theta मान लिया, जबकि यहाँ पर इसका एक्सेंट्रिक एंगल थीटा है। अब बच्चों इसके दो फोकस होंगे, एक एस और एक एस डैश, आपको पता है। एस के coordinates A E comma zero. भाई ये जरूरी नहीं है कि फोकस जो है वो आ, इस पर लाए करें, फोकस तो मेजर एक्सिस पर लाए करते हैं, पर इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो कॉन्जुगेट डायमीटर पर भी लाए करेंगे। भाई ये आ, आपके पास में ellipse है, ellipse की एक डायमीटर की एक्सट्रीमिटी है और ये उसका कॉन्जुगेट डायमीटर है और ये उसकी जो है एक्स एक्सिस यानी कि मेजर एक्सिस, और ये उसकी आपके पास में फोकाई एस और एस डैश। एस के coordinates A E comma zero और एस डैश के minus A E comma zero. भाई एस के कोऑर्डिनेट्स होंगे ए ई कॉमा जीरो और एस डैश के minus A E comma zero. अब यदि बच्चों आप एस पी निकालें, मतलब इस पॉइंट की फोकस से डिस्टेंस निकालें, तो वो डिस्टेंस कैसे निकलेगी, अंडर द रूट ऑफ, भाई आपके पास में डायरेक्ट ही फार्मूला है ना, A plus E X direct लगा सकते हैं, A plus E X, A plus E X, जबकि एक्स की वैल्यू क्या है, ए कॉस थीटा। सो एक तो ये आ जाएगा, और ऐसे ही यदि मैं एस डैश पी निकालूं तो वो होगा ए माइनस ई एक्स और ई एक्स की वैल्यू ये। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया। भाई मैं क्या करना चाहता हूँ, मैंने ये कॉन्जुगेट Diameter लिए, कॉन्जुगेट Diameter की एक एक्सट्रीमिटी पी है और उसके कॉरस्पॉन्डिंग दूसरा जो कॉन्जुगेट Diameter है उसकी एक्सट्रीमिटी क्यू डैश है, और ये उसकी मेजर एक्सिस है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस एस, इसके एक फोकस से पॉइंट पी की डिस्टेंस निकाली, A plus E X, S such आप चाहो तो डिस्टेंस फार्मूला लगाकर भी कर सकते थे, वरना ये, और ऐसे यहाँ पर ये आ गया। अब इन दोनों का प्रोडक्ट निकालिए। भाई इससे फर्क नहीं पड़ता कि सर ये कम आएगी ये ज़्यादा आएगी, मुझे तो प्रोडक्ट निकालना है, तो आप उसको ज़्यादा कर दीजिए, इसको कम कर दीजिए, इसको ज़्यादा, इसको कम कर दीजिए, इन दोनों का प्रोडक्ट निकालिए। जब आप प्रोडक्ट निकालेंगे तो वो आएगा A square minus E square A square cos square theta. भाई आपने इन दोनों का गुणनफल निकाला, प्रोडक्ट निकाला, तो A plus B into A minus B, A square minus B square होता है, आपने बचपन में सुना था बच्चों। और ये रिलेशन तो हम लोग देख चुके हैं साहब। अब B square is equal to A square into one minus E square, so that आप क्या लिख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर से आप लिख सकते हैं B square is equal to A square minus A square E square. भाई ये रिलेशन आप लोग जानते हैं, सो दैट मैंने ऐसा लिख दिया। और इस बेसिस पर क्या होगा बच्चों, ए स्क्वायर ई स्क्वायर को इधर ले आइए तो ए स्क्वायर ई स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी A square minus B square, ये कुछ आएगा। भाई ए स्क्वायर का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, ए स्क्वायर ई स्क्वायर को एल एच एस पे ले आए तो आपके पास ये आ गया। सो ई स्क्वायर ए स्क्वायर की वैल्यू आपके पास में ये होगी, तो यहाँ S P into S P dash is equal to A square minus E square A square को आप लिख, आप लोग लिख सकते हैं बच्चों A square minus B square into cos square theta, यही कुछ आएगी। And thereafter, thereafter what I can say बच्चों, मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ S P into S P dash. भाई मैं ये दोनों जो फोकल डिस्टेंसेस थी बच्चों, किसी भी पॉइंट के फोकस से डिस्टेंस निकालते हैं उसे फोकल डिस्टेंस कहते हैं, तो उन दोनों का मैं प्रोडक्ट निकाल रहा हूँ, तो A square minus A square cos square theta ये होगा, और साथ में बच्चों माइनस माइनस प्लस हो गया, और ये हो गया बच्चों बी स्क्वायर कॉस, अब B square cos square theta, बिल्कुल ठीक बात है। और इन दोनों में से ए स्क्वायर को कॉमन निकाल देंगे तो वो आ जाएगा बच्चों ए स्क्वायर sine square theta, A square sine square theta plus B square cos square theta. So मैं यहाँ पर क्या पा रहा हूँ बच्चों, S P into S P dash की वैल्यू ये पा रहा हूँ, A square sine square theta plus B square cos square theta. और अगर आप ध्यान करें बच्चों तो थोड़ी देर पहले आप लोगों ने, अ, डिराइव किया था सी क्यू की वैल्यू, या यूँ कहा जाए कि सी क्यू स्क्वायर की वैल्यू आपने निकाली थी। सी मतलब इसका सेंटर जो है साहब, centre obviously centre major axis पर भी लाया करेगा और Diameter पर भी लाया करेगा, Diameter सेंटर से ही पास होता है। तो सी क्यू जो होगा, आ, उसकी वैल्यू थोड़ी देर पहले आपने डिराइव की थी बच्चों, वो आई थी A square sine square theta plus B square cos square theta. So मैं क्या पा रहा हूँ, मैं ये पा रहा हूँ कि S P into S P dash is equals to क्या, सी क्यू, आ, सी क्यू का स्क्वायर। बच्चों आप लोग ये जानते हैं, देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, मैंने ellipse पर दो कोई कॉन्जुगेट डायमीटर्स लिए, कोई दो संयुग्मी व्यास लिए, और मैं, आ, उन दोनों में से किसी एक कॉन्जुगेट Diameter की एक्सट्रीमिटी की फोकल डिस्टेंसेस का प्रोडक्ट निकाल रहा हूँ। बच्चों मैंने इस पॉइंट को पी नाम दिया, दिया तो इसकी एस से डिस्टेंस निकाली तो वो ये आई, फिर एस डैश से डिस्टेंस निकाली वो ये आई। बच्चों इस पॉइंट पी की एस से डिस्टेंस निकाली तो वो एस पी की वैल्यू ये आई, और ऐसे एस डैश पी की वैल्यू ये आई आपके पास में। सो अब दोनों का प्रोडक्ट निकालिए, जब दोनों का प्रोडक्ट निकालेंगे तो आपको क्या मिलेगा, आ, आप सिंपल भाई ये आपके पास में रिलेशन आ चुका था A plus B into A minus B, जैसा मैंने कहा आपसे थोड़ी देर पहले भी। फिर B square equals to A square into one minus A square से ए स्क्वायर ए स्क्वायर की वैल्यू निकाली, उसे यहाँ फीड कर देने पर ये आ रही है। सो कुल मिलाकर मुझे क्या मिल रहा है बच्चों, अ, कि जो फोकल डिस्टेंसेस का प्रोडक्ट आ रहा है वो उसके कॉरस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट Diameter जो है उसकी माइनर, अ, सेमी कॉन्जुगेट Diameter के स्क्वायर के बराबर आ रहा है। तो ये हमारे पास में एक और प्रॉपर्टी आ गई बच्चों कि अगर मैंने एस की पी से और एस डैश की पी से डिस्टेंस निकाली, दोनों का प्रोडक्ट निकाला तो वो किसके बराबर आ रहा है, सी क्यू के स्क्वायर के बराबर। So I conclude square of, मैं क्या बोल सकता हूँ बच्चों, मैं बोल सकता हूँ कि प्रोडक्ट ऑफ, मैं एक बार सेंटेंस बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि product of focal distances of the extremity, product of focal distances of the extremity of any conjugate diameter is equal to square of semi, uh, square of its semi, uh, conjugate diameter। मैं यूं कह सकता हूं, समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। अगर मैंने कुछ कहने में गलती कर भी दी हो तो साहब आप फिर भी इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो चलिए साहब, ये एक छोटी सी प्रॉपर्टी हम लोगों ने और देखी बच्चों, एक प्रॉपर्टी के बारे में और चर्चा कर लेते हैं। साहब मुझे ellipse में अगर कोई, अ, अ, ellipse के बाहर कोई पॉइंट दे रखा है या उसके इनसाइड कोई पॉइंट दे रखा है बच्चों, ये रहा ellipse, स्टैंडर्ड इक्वेशन है। इसमें कोई पॉइंट आपको दे रखा है, इसके इनसाइड है या उसके आउटसाइड है, ये पॉइंट पी। अब पॉइंट पी के कॉरस, पॉइंट पी का अगर मैं पोलर निकालूं बच्चों, polar with respect to P, बच्चों पी के रिस्पेक्ट में यदि मैं पोलर निकालूं तो उसकी इक्वेशन क्या होगी, x x one over a square plus y y one over b square is equal to one. So इस पोलर की ग्रेडियंट क्या आएगी, minus b square over a square into x one upon y one. ये क्या आ गई, इस पोलर की ग्रेडियंट आ गई बच्चों, इस पोलर की प्रवणता आ गई भाई। इस पॉइंट पी की ये रही पोलर, उसकी ग्रेडियंट ये आई। अब इस पॉइंट पी से जो Diameter पास होगा, इस पॉइंट पी से जो Diameter पास होगा, मैं उसकी, आ, उसकी इक्वेशन निकालता हूं। तो ये जो पॉइंट पी से जो Diameter पास होगा, ऑफ कोर्स वो ellipse के सेंटर से पास होगा, भाई Diameter सेंटर से पास होता है, तो उसकी इक्वेशन क्या होगी भाई, अगर मैं Diameter की इक्वेशन निकालूं तो वो होगी y minus y one is equal to y two minus y one over x two minus x one into x, ये आ गई। सो ये जो आपके पास में ये जो Diameter आया, अब इस Diameter का कॉन्जुगेट Diameter निकालिए भाई। पहले तो इस Diameter की इक्वेशन क्या होगी, y equals to y one over x one into x. अब आप इस Diameter का कॉन्जुगेट Diameter निकालिए तो इसका कॉन्जुगेट Diameter क्या होगा, y equals to minus b square over a square into m, और m की वैल्यू क्या थी बच्चों, ये थी minus y one over x one, ये कुछ आएगी और इंटू एक्स। तो आप देखिए क्या आ रही है बच्चों, वो आ रही है minus b square x one over a square y one into x. So आप इन दोनों को अगर आप कंपेयर करें तो आप एक बात पाएंगे बच्चों, मैं थोड़ा सा बता दूं यहाँ पे क्योंकि थोड़ा सा लंबा सा सेंटेंस कुछ बनेगा अगर हम प्रॉपर्टी के रूप में उसको याद करने की कोशिश करें। भाई आपने किसी पॉइंट का ellipse में पोलर निकाला, ये पोलर आया। अब ये जो पोलर आ रहा है वो कैसा आ रहा है, ये जो पोलर आ रहा है वो इस पॉइंट पी से जो Diameter पास हुआ उसका कॉन्जुगेट Diameter जो आया उसके पैरेलल आ रहा है। देख लो आप, दोनों की ग्रेडियंट सेम आ रही है, जो ग्रेडियंट इसकी आ रही है वही ग्रेडियंट इसकी आ रही है। अगर इस, अ, की ग्रेडियंट आप निकालते हैं तो वो ये कुछ आ रही है minus b square x one over a square y one. मैं एक बार फिर से बोलता हूं, देखना, किसी पॉइंट पी का किसी ellipse के रिस्पेक्ट में जो पोलर है वो उस पॉइंट पी से पास होने वाले Diameter के कॉन्जुगेट Diameter के पैरेलल है। पॉइंट पी का पोलर निकाला, पॉइंट पी से पास होने वाला Diameter निकाला, उसका कॉन्जुगेट Diameter निकाला, और वो जो कॉन्जुगेट Diameter है और ये जो पोलर है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है। तो बड़ी लंबी सी स्टोरी यहाँ पर बन रही है कि किसी पॉइंट का किसी ellipse के रिस्पेक्ट में पोलर उस पॉइंट से पास होने वाले Diameter के कॉन्जुगेट Diameter के पैरेलल है। सम ये प्रॉपर्टी हम बोलते हैं या एक, एक प्रॉब्लम बोलते हैं, बात एक ही है बच्चों, मेरे ख्याल से कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं थी, पर इसे हम प्रॉपर्टी के रूप में भी याद रख सकते हैं। नोट डाउन कर लीजिएगा। बड़ी सिंपल सी प्रॉब्लम है बच्चों, हमें यहाँ पर पूछी है इक्वी कॉन्जुगेट Diameter की लेंथ। इक्वी कॉन्जुगेट मतलब ऐसे Diameter बच्चों जो कि एक दूसरे के कॉन्जुगेट हों और दोनों की लेंथ भी इक्वल हो। अब नेचुरल सी बात है बच्चों, दोनों अगर Diameter हैं तो फिर वो सेंटर से पास होंगे, मतलब कि दोनों एक दूसरे को ellipse के सेंटर पे कट करेंगे। चलिए साहब हम एक काम करते हैं, ये दोनों ले लेते हैं इक्वी कॉन्जुगेट Diameter और इनकी एक्सट्रीमिटीज को नाम दे देते हैं P और P dash और Q और Q dash. बच्चों यदि मैं इसके एक्सेंट्रिक एंगल को थीटा सपोज कर लेता हूं तो इसका एक्सेंट्रिक एंगल थीटा डैश मान लेता हूं, तो वो हो जाएगा बच्चों theta plus pi by two या फिर theta minus pi by two. अब यहाँ पर क्या गिवन है साहब कि ये दोनों Diameter हैं और दोनों, अ, कॉन्जुगेट भी हैं और दोनों इक्वल लेंथ के भी हैं। इक्वल लेंथ के हैं मतलब जो लेंथ पी पी डैश की होगी वही लेंथ क्यू क्यू डैश की होगी। अब ऑब्वियस सी बात है बच्चों, अगर ये लेंथ इस लेंथ के इक्वल है तो निश्चित बात है कि इनकी आधी आधी लेंथ भी आपस में इक्वल होगी बच्चों। अगर पी पी डैश की आधी लेंथ निकाली जाए तो वो सी पी होगी, ऐसे ही क्यू क्यू डैश की आधी लेंथ निकाली जाए तो बच्चों वो सी क्यू होगी। और सी पी की वैल्यू जो है बच्चों, अगर मैं उसका स्क्वायर कर दूं और सी क्यू की वैल्यू का भी स्क्वायर कर दूं तो मैं नहीं समझता कि मैं कोई गलती कर रहा हूं। और जैसा कि मैं कह चुका हूं बच्चों के पॉइंट पी का एक्सेंट्रिक एंगल यदि मैंने थीटा मान लिया तो उस, अ, अगर ये लेंथ सी पी स्क्वायर निकालेंगे तो वो हो जाएगी A square cos square theta plus B square sine square theta. ये आप जानते हैं बच्चों, क्यों? क्योंकि इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे A cos theta B sine theta और इसके कोऑर्डिनेट्स तो क्या होंगे बच्चों, जीरो जीरो, सो that ये जो डिस्टेंस है वो ये हो जाएगी। ठीक इसी तरह से बच्चों अगर आप, अ, सी क्यू स्क्वायर के बारे में बात करें तो सी क्यू स्क्वायर जो लेंथ है बच्चों, इसके कोऑर्डिनेट्स आ जाते हैं minus A sine theta B cos theta, so that इसका स्क्वायर कर देंगे तो A square sine square theta plus B square cos square theta. यहाँ पर आपको दो Diameters दे रखे हैं, मतलब दोनों सेंटर से पास हो रहे, दोनों कॉन्जुगेट हैं। तो अगर इसके एंगल को थीटा मानते हैं तो ये ऑब्वियसली बच्चों theta plus pi by two या फिर theta minus pi by two होगा, और दोनों की लेंथ इक्वल थी, स्क्वायर कर दिया, हमारे पास में ये आ गया। अब आप एक काम कीजिए बच्चों, यहाँ पर ए स्क्वायर, अ, को एक साथ लिख दीजिए तो ये मिल जाएगा cos square theta minus sine square theta, ये मिल चुका बच्चों। और इसी तरह से आप राइट हैंड साइड पर देखें तो आप अगर बी स्क्वायर कॉमन निकाल देते हैं तो आपको क्या मिलेगा, या फिर चलिए एक मिनट, यहाँ से बी स्क्वायर कॉमन निकाला और ये हो जाएगा बच्चों sine square theta minus cos square theta.
Is equal to zero. कुछ ऐसी पिक्चर बनेगी बच्चों। आपने ए स्क्वायर वालों को एक साथ लिख दिया, बी स्क्वायर वालों को एक साथ लिख दिया। इसमें थोड़ा सा एक काम और भी कर सकते हैं हम लोग, भाई यहाँ पर से मैं माइनस कॉमन निकाल दूँ, माइनस कॉमन निकाल दूँ तो ये हो जाएगा बच्चों माइनस का और ये हो जाएगा प्लस का। जो प्लस वाला था वो माइनस का और जो माइनस वाला था वो प्लस का। अब यहाँ से बच्चों यदि A square minus B square एक साथ लिख दिया जाए और बाकी cos square theta minus sine square theta, cos square theta minus sine square theta की वैल्यू होगी बच्चों कॉस टू थीटा हो जाएगी। भाई आपने cos square theta minus sine square theta यहाँ पर भी था, यहाँ पर भी था, कॉमन निकाल दिया और बाकी बचा A square minus B square. तो आपके पास में यही कुछ पिक्चर आएगी। अब इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो कब होगा बच्चों, जब ये जीरो हो या फिर ये जीरो हो। ये जीरो हो नहीं सकता तो होगा यही जीरो, भाई ये तो जीरो पॉसिबल नहीं है, तो जीरो क्या हो सकता है, यही। क्यों? क्योंकि ये जीरो तब होगा जब ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर हो, मतलब, मतलब वो एक सर्कल बन जाए, और सर्कल में तो जितने Diameter होते हैं बच्चे सबकी लेंथ इक्वल होती है, equal to twice of radius. वो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, यहाँ पर यही पॉसिबल है। सो हमारे को क्या मिल गया बच्चों, इससे कॉस टू थीटा की वैल्यू जीरो मिल गई, और कॉस थीटा की वैल्यू जीरो कब होती है बच्चों, जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो या फिर 270 डिग्री हो, दोनों में से कुछ भी ले सकते हो। तो आपने थीटा की वैल्यू 90 डिग्री ले ली तो बच्चों थीटा की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी पाई बाय फोर। भाई टू थीटा की वैल्यू 90 डिग्री ले ली तो थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर, थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर। और आपको क्या करना है, आपको तो निकालनी है इक्वी कॉन्जुगेट Diameter की लेंथ। तो उससे अभी आप पहले अगर सीपी निकालें तो सीपी क्या होगा, under the root of A square और कॉस स्क्वायर 45, ये लीजिए साहब A square cos square 45 plus B square और फिर साइन स्क्वायर 45, ठीक है। और कॉस 45 की वैल्यू वन बाय रूट टू होती है, उसका स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा A square by two plus ये हो जाएगा बच्चों बी स्क्वायर बाय टू। भाई कॉस 45 की वैल्यू भी one by root two, sine 45 की वैल्यू भी one by root two, square कर देंगे रूट हट जाएगा बच्चों, तो ये तो सी पी आ जाएगा। लेकिन आपको तो Diameter की लेंथ निकालनी है, जो कि निश्चित बात है बच्चों सी पी का ट्वाइस होगी, इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए और ये क्या है बच्चों A square plus B square whole upon में टू, और टू को अंदर ले जाएंगे बच्चों टू से या फिर इससे टू को कैंसिल कर देंगे तो बचेगा क्या, finally root two into A square plus B square. So ये बच्चों इक्वी कॉन्जुगेट Diameter की लेंथ आई, मतलब Diameter है सेंटर से पास होगा और इक्वल मतलब इन दोनों की लेंथ अगर इक्वल रहती है तो पहली बात तो वो एंगल, अ, लेंथ इक्वल कब होगी, जब एक्सेंट्रिक एंगल पाई बाय फोर हो। हालांकि आप पाई बाय टू की जगह थ्री पाई बाय टू भी ले सकते थे, बिकॉज आपको पता है बच्चों कि जब आप एक्सेंट्रिक एंगल के बारे में बात करते हैं तो एक्सेंट्रिक एंगल में lie somewhere in between zero and two pi. So और भी वैल्यूज रखी जा सकती है, बट कोई भी वैल्यू रखकर देख लीजिए, पाई बाय फोर रख लीजिए, थ्री पाई बाय फोर रख लीजिए, फाइव पाई बाय फोर रख लीजिए, अल्टीमेटली आपको Diameter की लेंथ यही मिलेगी।